गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो चलिए आज का क्लास फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आज का सेशन किस चीज़ का है? Number system का प्रीवियस ईयर, ठीक है ना। ये number system का प्रीवियस ईयर है। तो जो लोग bihar ssc sachivalaya सहायक की तैयारी कर रहे हैं, सीजीएल 3 का तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सबसे पहला वीडियो number system का हम पूरा कंसेप्ट का निचोड़ और कुछ क्वेश्चन अपने तरफ से करवा दिए थे, उसका वीडियो प्लेलिस्ट में होगा, आप वहां से देख लेंगे। और साथ में डिस्क्रिप्शन में भी होगा, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, वहां से लेकर वहां से लेकर आप उसको जो है वहां से देख सकते हैं। और आज का जो क्लास है हम लोगों का, ये bihar ssc sachivalaya के लिए जो number system है ना, उसका पूरा प्रीवियस ईयर 2010 में 2000, मतलब मेरे कहने का मतलब जितना भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर है ना, सारा प्रीवियस ईयर को हम लोग शामिल कर लिए हैं और सिर्फ एक क्लास में ये हम लोग कंप्लीट करेंगे। इस प्रीवियस ईयर के अलावा जहां पे जरूरत पड़ेगा अपने मन से भी कुछ क्वेश्चन हम अपने मन से करवाएंगे इस वीडियो में, जिससे कि आपका इस पूरे चैप्टर पे कमांड हो जाएगा। और इस वीडियो के अलावा, इसके पहले वाला दोनों वीडियो के अलावा, दोनों number system के वीडियो के अलावा कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा। मतलब इस, इस वीडियो के अलावा जो, जो, जो कोई भी क्वेश्चन होगा bihar ssc में, इस वीडियो से बाहर नहीं आएगा, सारा इसी के अंदर से आएगा, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले, इस क्लास को स्टार्ट करने के करने के पहले आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो आज का हम क्लास लेंगे उसका पीडीएफ आप कहां से डाउनलोड कीजिएगा। तो आप लोग पीडीएफ जो डाउनलोड करिएगा ना, ये पीडीएफ डाउनलोड करिएगा कहां से बताइए, उसके लिए टेलीग्राम चैनल हम लोग का है, वो टेलीग्राम का ये चैनल का लिंक है और ये डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, जस्ट वहां पे क्लिक करिएगा, टेलीग्राम पे आप ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है ना। E R VK Gupta campus. इसके अलावा अगर जिनको भी अपना स्पीड स्ट्रॉन्ग करना है, स्पीड बढ़ाना है, टेस्ट सीरीज लेना है, तो आप लोग exam mantra हम लोग का मोबाइल एप्लीकेशन है, और मोबाइल एप्लीकेशन से आप जो होता है जाकर वहां से जो है ना गूगल प्ले स्टोर से आप हम लोग का एप्लीकेशन डाउनलोड कर देंगे। वहां पर फाउंडेशन बैच भी है, साथ में मात्र इक्यावन रुपया में स्पीड बूस्टर होगा। स्पीड बूस्टर से पर डे टेस्ट चलता है, उस टेस्ट का डिस्कशन करके आप अपना स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। साथ में इस एप्लीकेशन पे bihar sachivalaya के कुछ फ्री में टेस्ट हम आपको अवेलेबल करवाएंगे, जिससे एग्जाम में बहुत फायदा होगा, ठीक है ना। तो चलिए अब हम लोग क्लास स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। तो देखिए सारा कंसेप्ट number system का जो वीडियो नंबर वन था उसमें ऑलमोस्ट कवर हो गया था। कुछ चीज बचा हुआ था, जैसे बोडमास बचा हुआ था, क्यूब क्यूब रूट बचा हुआ था, रेशनल इरेशनल बचा हुआ था, डिविजिबिलिटी का क्वेश्चन बचा हुआ था। तो ये क्वेश्चंस कुछ बचा हुआ है ना, इस क्वेश्चन को आज हम देखेंगे और पूरे प्रीवियस ईयर को कमांड कर लेंगे, ठीक है ना।
चलिए देखिएगा अब आप लोग, तो क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं भाई, ठीक है ना। क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। ये सारा क्वेश्चन हो गया था, सैंतीस तक करवा दिया गया था, क्वेश्चन नंबर सैंतीस तक हो गया है। तो अब हम लोग का क्लास आज से यहां से स्टार्ट होगा, ठीक है ना। ये हम लोग का क्लास है, यहां से हम लोग स्टार्ट करेंगे। आइए देखते हैं, चलिए देखिए सब लोग, देखिए ये क्वेश्चन bihar sachivalaya सहायक 2013 का पूछा हुआ है। और एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो bihar sachivalaya जैसे अभी तक तीन बार एग्जाम हुआ है, ठीक है ना। bihar sachivalaya जो होता है एक बार जो होता है 2012 में हुआ है और 2010 में हुआ है, ठीक है ना, 2010 में हुआ है। अब 2022 में सचिवालय होने वाला है। तो यानी अगर 10 का और 12 का बात किया जाए, यही 12 का जो एग्जाम है वो 13 में हुआ था, उसी का ये प्रीवियस ईयर है, ठीक है ना। तो जो ये 2022 में एग्जाम होना है वो उसके लिए प्रीवियस ईयर तो एकदम बनाना जरूरी है, यानी 10 का और ये 12 वाला प्रीवियस ईयर तो देखेंगे, साथ में आज के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन अपडेट करके आज के डेट में पूछा जा रहा है, जैसे आज के डेट में थोड़ा ज्यादा कैलकुलेटिव क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वो सारा क्वेश्चन को भी थोड़ा अलग से देखा जाएगा, जिससे कि 2022 का जो पेपर होगा अगर थोड़ा सा टफ भी करेगा ना 2012-13 के तुलना में, 12 के तुलना में अगर टफ भी करेगा, जो कि करना भी चाहिए क्योंकि हर एग्जाम आज के डेट में टफ हो चुका है, तो हो सकता है कि एसएससी सचिवालय भी स-, अ, सचिवालय का जो एग्जाम होगा वो भी भाई टफ होगा। तो टफ होगा तो हम लोग कोई बात नहीं है, हम लोग 2022 के अकॉर्डिंग भी कुछ क्वेश्चन अलग से भी बनाएंगे, कंसेप्ट वो सब पूरा सीख के जाएंगे, जिससे कि किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछेगा तो आपसे बनेगा। और देखिए सारे लोग बोलेंगे कि भाई सब चीज जो आप तैयारी करिएगा, तैयारी करिएगा आप लोग, तो देखिए सारे टीचर बोलेंगे कि भाई, बोलेंगे कि जीएस इंपॉर्टेंट है, जीएस, जीएस वाले बोलेंगे जीएस ज्यादा पढ़िए, मैथ वाले बोलेंगे कि मैथ ज्यादा पढ़िए, रीजनिंग वाले बोलेंगे कि रीजनिंग ज्यादा पढ़िए, लेकिन आप अपना ब्रेन लगाइए, चारों में बैलेंस बना के चलिएगा और चारों में बैलेंस बना के चलना है भाई, ठीक है ना। देखिए मैथ न-, मैथ में 25 नंबर आएगा आपका, 25। अगर मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें 25 में 25 आ जाता है, ठीक है ना। और उसके बाद से आप आइएगा रीजनिंग, तो रीजनिंग में भी 50 में 50 आपका आ सकता है, 50 में 50 आ सकता है। आप हमारे चैनल पे रीजनिंग का class daily Monday to Friday चल रहा है, सवा नौ बजे चलता है, उस क्लास को पक्का आप लोग अटेंड करिए, उससे आपको बहुत फायदा होगा।
उसके बाद से रीजनिंग के बाद से जीके जीएस आता है, वो भी 50 नंबर का है, और साइंस आपका जो साइंस है वो साइंस 25 नंबर का है। तो कुल मिला के ये आपका 150 नंबर का एग्जाम होने वाला है। 150 नंबर का एग्जाम है और अच्छे से आप तैयारी करिएगा ना तो हमको लगता है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है ना। यानी सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप सोचिए ये दोनों में अगर आप इन दोनों में 70 नंबर ला देते हैं, मैथ में रीजनिंग में 70 नंबर ला देते हैं, और इधर से अगर आप इधर से अगर 50-60 नंबर ला देते हैं ना, तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है। सिलेक्शन के लिए ये एकदम ध्यान में रखना हम लोग को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं भाई, तो हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, क्लास स्टार्ट कर लिया जाए। देखिए चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे क्या लिख रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पिछले क्लास में 36 तक हो गया था, आज सैंतीस नंबर देखेंगे। देखिए दो संख्याओं के बीच का अंतर तेरह सौ पैंसठ है। जब बड़ी संख्या को देखिए दो संख्याओं के बीच का अंतर तेरह सौ पैंसठ है, बोल रहा है कि दो संख्या है उसके बीच का अंतर तेरह सौ पैंसठ है। मान लीजिए एक संख्या x है तो दूसरी संख्या x प्लस तेरह सौ पैंसठ होगी। अरे x प्लस तेरह सौ पैंसठ होगी तभी ना जाके इन दोनों के बीच का अंतर तेरह सौ पैंसठ का होगा। अगर माइनस करेंगे तो x x कट जाएगा, तेरह सौ तेरह सौ पैंसठ का अंतर आ जाएगा। अब इसके बाद देखिए जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल छह आता है। जब ये बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित करते हैं तो भागफल छह आता है, भागफल छह आता है। और इसको भाग लगाइएगा तो कुछ शेष बचेगा। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि यहाँ पे शेष पंद्रह बचता है, शेष पंद्रह बचता है। छोटी संख्या क्या है बताइए, छोटी संख्या निकालना आप लोग को, छोटी संख्या। तो एक बात समझिए, आप एक चीज जानते होंगे कि भाज्य बराबर होता है, भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल, भागफल अब प्लस क्या होता है, शेष होता है भाई, शेष होता है, ठीक है ना। तो कहीं भी ये जो भाज्य है, भाज्य ये x प्लस जो तेरह सौ पैंसठ है ना, is equal to, is equal to भाजक गुणे भागफल सिक्स एक्स आप प्लस रिमाइंडर कितना पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। बोलिए होगा कि नहीं होगा। और उसके बाद ध्यान देना आप लोगों को, ठीक है ना, छह एक्स में से अगर x घटेगा तो यहाँ पांच एक्स आएगा, तेरह सौ पैंसठ में पंद्रह के घटेगा तेरह सौ पचास आ जाएगा, पांच से कटाइएगा पांच दूना दस, पांच सात पैंतीस, ये तो यहाँ पे x का जो वैल्यू आ गया, ये x का दो सौ सत्तर वैल्यू आ गया, तो x का दो सौ सत्तर वैल्यू आ गया, आपका आंसर बी हो जाएगा। तो समझ में आ गया है। तो भाई ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप बना लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए भाग से रिलेटेड जो भी पॉइंट है उसको दिमाग में रखना है, ठीक है ना। क्विक रिवीजन यहाँ पे हम देते हैं, क्विक रिवीजन आपको, ठीक है ना, क्विक रिवीजन, रिवीजन।
देखिए क्विक रिवीजन में भाग से रिलेटेड, भाग से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन आएगा। एक तो पहला चीज है कि यहाँ कोई नंबर है जिससे भाग लगाते हैं, डी है, यहाँ क्यू है और यहाँ आर है, तो ये चीज आपको जानना है। Point number one, point number one जानना है कि एन बराबर होता है D Q plus R. Point number one क्या जानना है आपको कि एन बराबर होता है डी क्यू प्लस आर. दूसरा पॉइंट जानना है, दूसरा पॉइंट देखिए आपको क्या जानना है बाबू, दूसरा पॉइंट ये जानना है कि कभी कभी क्या होता है ना कि जैसे कोई नंबर है एन, उसमें डी से भाग देते हैं, डी वन से तो क्यू वन बार में भाग लगता है और रिमाइंडर जीरो आता है, रिमाइंडर जीरो आता है। और उसके बाद से अगर उसमें हम डी टू से भाग दें एन, एन में क्यू टू बार में भाग लगता है और रिमाइंडर यहाँ पे जीरो आता है, ठीक है ना। कभी कभी क्वेश्चन में क्या देगा बताइए, कभी कभी देगा कि डी वन बराबर डी वन से अगर एन में भाग देंगे तो क्यू वन बार में भाग लगेगा, रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एन बराबर, एन बराबर होता है D one into Q one, और यहाँ पे एन बराबर होगा, एन बराबर यहाँ पे डी टू इंटू क्या होगा, क्यू टू होगा, क्योंकि दोनों केस में रिमाइंडर जीरो होगा। देखिए अब इसमें क्या करेगा, bihar ssc में नया क्वेश्चन अगर पूछना हुआ तो ये पूछ सकता है कि अगर किसी संख्या, ऐसे बोलेगा, यदि किसी संख्या में पंद्रह से भाग लगाते हैं, ऐसे बोल देगा कि पंद्रह से भाग लगाते हैं तो परिणाम दस आता है। अगर उसी संख्या में, उसी संख्या में अगर हम पचास से भाग लगाएं, अगर पचास से डिवाइड करें तो परिणाम क्या होगा, यानी कितना बार में भाग लगेगा, कोशेंट क्या होगा, Q2 क्या होगा, ये पूछ देगा। दोनों ही केसेस में शेष जीरो है, तो इसमें भी रिमाइंडर जीरो है, इसमें भी रिमाइंडर जीरो है, तो क्या होगा, तो बनाने के लिए जीरो से जीरो कटाएंगे, पांच से जाएगा तीन बार में और ये Q2 बराबर हो जाएगा तीन आंसर, तो Q2 बराबर क्या हो जाएगा, तीन आंसर। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ देगा। तो यानी पहला पॉइंट तो ये जानना है, दूसरा जानना है कि जब कभी भी रिमाइंडर जीरो होगा तो D1 Q1 बराबर होता है D2 into Q two, D two, D two into Q two हो जाएगा। उसके बाद से भाग से रिलेटेड, भाग से रिलेटेड रुकिए हम एक पेज यहाँ पे आपके लिए ले लेते हैं, ठीक है ना, एक पेज यहाँ पे ले लेते हैं। देखिए क्या पूछेगा, भाग से रिलेटेड एक चीज और पूछेगा, कभी कभी ऐसे पूछ देगा, पूछ देगा क्वेश्चन कि कोई संख्या n है, कोई संख्या n है, इसमें अगर हम d से भाग लगाते हैं n1 में तो कुछ बार में भाग लगता है, रिमाइंडर r1 आता है। उसके बाद दे देगा कि यदि कोई संख्या, यहाँ पे संख्या d है, d से अगर एक दूसरी संख्या n2 में भाग लगाते हैं तो यहाँ पे रिमाइंडर r2 आता है। और उसके बाद दे देगा उसी भाजक d से, उसी भाजक d से अगर हम n1 plus N two में, n1 plus N two में अगर हम भाग लगाते हैं तो भाग लगाते तो रिमाइंडर आर थ्री आता है, ठीक है ना। तो इसको इससे बोल देगा, देखिए कैसे बोलेगा, एक बार इसको बढ़िया से एकदम समझ लीजिए, यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है। और एकदम बढ़िया से आप नोट्स बनाते जाइए, जो जो हम बता रहे हैं ना, जो जो हम बता रहे हैं उसका एकदम बढ़िया से नोट्स बना लीजिए, इससे बाहर कुछ नहीं आना है, ठीक है ना। देखिए क्या दे देगा यहाँ पर, ऐसे बोलेगा यदि किसी भाजक से, यदि किसी निश्चित भाजक से N1 में भाग देते हैं तो रिमाइंडर R1 आता है, यदि उसी भाजक D से N2 में भाग देते हैं तो रिमाइंडर R2 आता है, यदि उसी भाजक D से दोनों संख्याओं के योग में भाग दें और रिमाइंडर R3 आता है, तो यहाँ पे खास बात है कि तीनों केस में भाजक सेम है, तीनों केस में भाजक सेम है, तो अगर भाजक सेम है तो एक रिजल्ट याद रखिएगा, D बराबर R1 plus R2 और माइनस आर होता है। D बराबर क्या होता है, N1, D बराबर R1 plus R2 minus R3 होता है, ठीक है ना। तो इस रिजल्ट को एक याद रखिएगा, याद रखेंगे तो एक रिजल्ट इसको याद रखिएगा, बताइए क्या याद रखेंगे, n बराबर डी क्यू प्लस आर, अगर रिमाइंडर जीरो होता है तो इसको याद रखिएगा, डी वन क्यू वन बराबर डी टू क्यू टू याद रखिएगा, और उसके बाद से एक याद रखिएगा कि d बराबर R one R two, R one plus R two minus R three याद रखिएगा। और ये तीन रिजल्ट से ना क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, तीनों में से कोई एक पूछेगा, बना के आ जाइएगा। आइए अब हम लोग <clears throat> इस क्वेश्चन को देखते हैं भाई, इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं कैसे बनाइएगा इस क्वेश्चन को, बताइए कैसे बनाएंगे जी। हाँ कैसे बनाइएगा, कैसे बताइए, चलिए बताइए कैसे इसको बनाया जाएगा। देखिए इसमें कैसे बनेगा क्वेश्चन, इसमें लिख रहा है यदि दो श्रेणियां तीन दस सत्रह तिरसठ पैंसठ सड़सठ की एनवी टर्म, एनवी टर्म चर बराबर है तो एन का मान ज्ञात करें, ठीक है ना, एन का मान ज्ञात करें। तो ये एक एपी का क्वेश्चन है भाई, किसका क्वेश्चन, एपी का। देखिए इसको अगर गौर से देखिएगा तो इसको गौर से देखिएगा तो तीन से दस हुआ यानी सात बढ़ गया, दस से सत्रह हुआ सात बढ़ गया। तो भाई यहाँ पे पहला जो ये पहला जो सीरीज पहला जो एपी दिया हुआ है इसमें सात की वृद्धि हो रही है, तो इसमें फर्स्ट टर्म ये है, कॉमन डिफरेंस सात है। यहाँ पे बताइए, यहाँ पे अगर दो दो की वृद्धि हो रही है, दो दो की वृद्धि हो रही है, यहाँ पे दो दो की वृद्धि हो रही है, तो फर्स्ट टर्म ये है, दो दो की वृद्धि हो रही है। और एक बात बताइए आप सभी लोग, फटाक फटाक बताइएगा, क्या आप टीएन का फॉर्मूला जानते हैं एपी में? तो एपी में A plus N minus one I into क्या आएगा, डी आएगा। तो भाई ये फॉर्मूला आप जानते होंगे, अगर ये जानते हैं तो इसके अलावा एक और फॉर्मूला जानिए एस एन का। एस एन बराबर होता है N by two into two A plus N minus one I into D. कभी कभी इसके जगह पे यूज होता है N by two into into first term plus क्या यूज होता है, लास्ट टर्म।
तो ये सम का फार्मूला होता है मेरे दोस्त। <coughs> देखिए ये फार्मूला जो होता है ना सम का फार्मूला होता है, तो ये फार्मूला सम का होता है N by two two A plus N minus one into D, और चाहे आप ये वाला फार्मूला यूज करिएगा N by two first term plus last term, या आप इसको भी यूज कर सकते। अच्छा यहाँ पे जो है टी एन का है, टी एन का मतलब एनवा टर्म, किसी भी एपी का nवा term A plus N minus one into D होता है। क्या ये क्लियर है बताइए। अब देखिए एक बात को समझिएगा आप लोग, देखिए आदमी के मन में ना, आदमी के मन में कुछ करने का ना जुनून होना चाहिए भाई। अब आप खुद देख लीजिए कि मेरा सुबह से शाम तक, मेरा सुबह से शाम तक क्लास होता है, छः पचास से लेकर रात में सवा आठ तक क्लास लेना। उसके बाद से हर बैच में एक एक हजार बच्चा, बारह बारह सौ बच्चा भरा पड़ा रहता है। सबको अच्छे से क्लास लेना है, सुबह से शाम तक सब में अपडेटेड कंटेंट देना है, एकदम मटेरियल एकदम अपडेटेड होता है। 2022 का सारा कंटेंट सब बैच में जा रहा है। इसके बाद भी अगर मेरे अंदर कुछ करने का, करने का जुनून है तो ही मैं आप लोगों के लिए आज रात में 11 बजे ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो 11 बजे रात में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और एक दो दिन में ये दो दिन में ये रिकॉर्डिंग कंप्लीट करके उसके बाद से मैं आप लोग को डालूंगा, ठीक है ना। शनिवार को ये वीडियो जो है पाँच बजे साढ़े पाँच बजे तक कैसे में कैसे भी मैं आप लोगों के लिए डाल दूंगा। तो भाई देखिए आज के डेट, आज के डेट में आप, आप लोग बहुत दूर से देखा जाए तो हमारे बिहार में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे गांव से बिलोंग करते हैं। और भाई गांव वाले लोग ऐसा नहीं है कि आप सेलेक्ट नहीं होंगे, गांव के हो शहर से हो। हमारा बिहार जो है ना किसानों का देश, मतलब यहाँ पे ज़्यादातर, ज़्यादा तो ज़्यादातर लोग गरीब परिवार से आते हैं और यहाँ पे, यहाँ पे ज़्यादातर देखा जाए तो ज़्यादा लोग कम ही पढ़े लिखे हैं। हमारे पेरेंट, खुद मेरे पेरेंट कम पढ़े लिखे थे, लेकिन आपके पेरेंट भी हो सकता है कम पढ़े लिखे होंगे, लेकिन आप कम पढ़े लिखे हैं, आप एक बढ़िया जॉब नहीं प्राप्त करें, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी गलती होगी। आज के डेट में इतना सुविधा है, हम लोग मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत करिए और मेहनत करके एकदम जो है जॉब लेना है भाई। बिना जॉब का जॉब भी देखिए, रेलवे में जॉब कोई करता है, कोई कोई जॉब कर रहा है सेंट्रल मतलब बिहार क्या बोलते हैं एसएससी में, सीजीएल में कोई कोई जॉब करता है, वो लोग भी समझिए कि bihar ssc का फॉर्म फिलअप किया है। bihar ssc बहुत ही बढ़िया पोस्ट होता है। पटना में जब आप रहिएगा, सचिवालय सहायक में रूप, रूप में हो जाएगा तो हमेशा पटना में रहिएगा, ग्रेड पे भी अच्छा है। कहने का मतलब है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से हर मामले में देखा जाए तो मतलब अच्छा ही हम कहेंगे इस नौकरी को, बिहार के इस नौकरी को ना हर, हर मायने में अच्छा ही कहा जाएगा। अच्छा कहने का रीजन क्या है बताइए।
भाई अच्छा कहने का रीजन इसलिए हम बोल रहे हैं कि पटना में रहेंगे और भी तैयारी करके बीपीएससी वगैरह भी आप निकाल सकते हैं। घर परिवार के नजदीक रहेंगे, अपने गांव के पास में रहेंगे, अपने गांव के लोगों से जुड़े रहेंगे। और हम सब क्या चाहते हैं कि सभी लोगों से जुड़े हुए रहें, जॉब भी करें, कुछ समाज का भी कल्याण करें। तो भाई आप सभी लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं, इस बात के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ में एक चीज और समझ जाइए, ठीक है ना, कि आप सभी लोग देख रहे हैं तो आप लोग को कुछ ना कुछ बनना है। भाई पचहत्तर दिन है, पचहत्तर दिन अगर मेहनत बढ़िया से कर लिया जाएगा ना तो कोई रोक नहीं सकता है भाई, जॉब हो ही जाएगा। Bihar ssc कोई तोप नहीं है। पच्चीस क्वेश्चन मैथ का, मैथ का जो होता है एकदम हलवा देता है, और पच्चीस क्वेश्चन मैथ का हलवा रहेगा आपका, मैथ रीजनिंग का भी क्वेश्चन हलवा ही रहेगा। इसलिए एकदम मेहनत करिए और एक एक पॉइंट को सीखिए। आप लोग नौकरी में भी होंगे, कुछ लोग पटना में भी तैयारी कर रहे होंगे, पटना से बाहर भी होंगे। पूरा बिहार के लड़के फॉर्म भरे हुए हैं, जो भी ग्रेजुएट हैं, तेरह लाख लोग फॉर्म भरे हैं, लेकिन सीट सोचिए कितना है। लेकिन फिर भी आप अगर मेहनत करेंगे ना तो आपका एक सीट पक्का है, आप ले सकते हैं जॉब भाई, ठीक है। तो इसीलिए एकदम हम इस वीडियो में केवल क्वेश्चन का डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि आपको हर पॉइंट, एपी आया तो एपी का सारा फॉर्मूला बताएं, तब जाके क्वेश्चन करवाएं, क्योंकि आप अगर आप पढ़ लीजिएगा तो कोई जरूरी नहीं कि यही क्वेश्चन आएगा, इसमें दोनों में से कोई फॉर्मूला पे आएगा तो आप बना के आइएगा। बात आ रही है समझ में? तो और एक बात और भाई, एक तो लाइक और शेयर बनता है आप लोग के लिए, ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे रात में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो एक लाइक और शेयर तो बनता है, ठीक है ना। लाइक करना नहीं भूलना है, शेयर नहीं करना है, एकदम लाइक दबा के करना है ताकि मेरा मनोबल बना रहे, ठीक है ना। चलिए ओके, ऐसे काम नहीं चलेगा। हाँ सब लोग कहिएगा कि सर लाइक करने के लिए बोल रहे हैं, लेकिन लाइक करना एकदम जरूरी है क्योंकि मेरा मनोबल उसे उसे बनेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। चलिए ओके, यही मेरा गुरु दक्षिणा है कि आप लोग लाइक करते रहिए, ठीक है ना। चलिए ओके, यदि दो श्रेणियां तीन दस सत्रह तिरसठ पैंसठ सड़सठ एनवी टर्म, अच्छा इसका एनवा टर्म अगर हम निकालेंगे तो बताइए इसका एनवा टर्म क्या आएगा। एनवा टर्म का फॉर्मूला है a plus n minus one into d. तो इसमें बताइए आप लोग एन का मान, ए का मान क्या है, फर्स्ट टर्म यहाँ पे तीन है तो भाई तीन हो जाएगा, उसके बाद प्लस में n minus one, n minus one, n minus one into common difference, common difference यहाँ सात है भाई, सात है। तो इसका एनवा टर्म हम लिख दिए। अब इसका एनवा टर्म लिखने जा रहे हैं तो एनवा टर्म का फॉर्मूला यहाँ पे ए आएगा, ए के जगह पे तिरसठ है, ठीक है ना, तिरसठ है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे n minus one, n minus one into common difference यहाँ पे दो है भाई, तो यही हो रहा आपका एनवा टर्म।
अब आप लोग देखेंगे गौर से ना, सुनिए सॉल्व करते हैं तो तिरसठ में से तीन जाके घटेगा, तिरसठ माइनस तीन साठ हो जाएगा। यहाँ देखिए सेवन एन और यहाँ टू एन, सात एन में से टू एन आके घटेगा पांच एन हो जाएगा। यहाँ माइनस सात और यहाँ माइनस दो जाएगा तो प्लस सात हो जाएगा, सात में से दो घटेगा पांच आ जाएगा, प्लस पांच आ जाएगा तो फाइव एन बराबर पैंसठ और एन से ये कटेगा तो तेरह आ जाएगा, यानी एन बराबर तेरह हो जाएगा जी, ठीक है ना, तो एन बराबर तेरह हो जाएगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर, आंसर आपका कौन सा हो गया, सेकंड आंसर हो गया। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं भाई। देखिए यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन दे रहा है कि फोर एक्स प्लस वाई बराबर पांच है, फोर एक्स प्लस वाई बराबर पांच है, तो ये आपसे पूछ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप गौर से देखिएगा, आप खुद देखिए इसको कैसे करेंगे, बताइए कैसे करेंगे। अगर आप गौर से देखिएगा तो ये टू एक्स के रिस्पेक्ट में दुगुना है भाई, आई इस वाई के रिस्पेक्ट में क्या है, दुगुना है, टू वाई है। यहाँ टू एक्स है तो फोर एक्स है, यहाँ वाई है तो टू वाई है, तो इसका दुगुना ये है, इसका दुगुना ये है, तो आंसर भी दुगुना, पांच का दुगुना क्या होगा, दस आंसर हो जाएगा। तो आंसर इसका दस हो जाएगा। कैसे करेंगे इसमें, इसमें अगर दो से गुणा करिएगा तो two into two x plus y is equal to पांच है, इसमें गुणा कर दीजिए आप, इज इक्वल टू पांच है, इसमें दो से गुणा करिए, दो दूना चार एक्स आएगा, यहाँ पे दो गुणे वाई टू वाई हो जाएगा और यहाँ पे दो पाँच दस हो जाएगा, तो आपका आंसर दस हो जाएगा। तो यानी आपका आंसर ये दस हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए उसके बाद अगले क्वेश्चन को देखिएगा। देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है भाई, यहाँ पे सारे लोग देखेंगे क्या आ रहा है, ठीक है ना। चलिए देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है आपका, <clears throat> चार विषम संख्याओं का योग निकालना है, विषम संख्याओं का योग, चार विषम संख्याओं का योग निकालना है। तो ये कंसेप्ट यहाँ पे देखना है सबको, कंसेप्ट देखिए आप लोग, कंसेप्ट देखिए। सबसे पहला पॉइंट क्या है भाई, देखिए अगर हम वन का बात करें, वन प्लस तीन, यहाँ प्रथम चार की बात हो रही है, तो अगर एक प्लस तीन करेंगे, एक प्लस तीन करेंगे तो चार होगा। चार को आप ऐसे सोचिए कि दो का स्क्वायर है, अगर दो संख्या है ना, प्रथम दो विषम संख्या है तो दो का स्क्वायर है। अगर मान लीजिए कि एक लीजिएगा, तीन लीजिएगा, पांच लीजिएगा, तो एक प्लस तीन प्लस पांच जोड़ेंगे तो पांच तीन आठ एक नौ हो गया। नौ का मतलब तीन स्क्वायर होता है, नौ का मतलब तीन का स्क्वायर होता है, तीन स्क्वायर हो गया। यानी अगर तीन संख्या होगा तो तीन का स्क्वायर होगा, तीन संख्या होगा तो तीन का स्क्वायर होगा। ये बात आ रहा है समझ में। उसके बाद अगर आप एक प्लस तीन प्लस पांच प्लस यहाँ पे सात लेंगे तो यहाँ पे प्रथम चार, एक दो तीन चार, प्रथम चार विषम, प्रथम चार विषम होगा।
बैठ जाइए इंक्वायरी के लिए। क्या हुआ, पार्सल लेना है? वो नंबर पे कॉल कीजिए ना, वो नंबर होगा वहां पे, उस पर कॉल कर लीजिए, ठीक है। तो एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात अगर जोड़ेंगे यहाँ पे तो एक तीन एक तीन चार, चार पाँच कितना नौ, नौ सात सोलह हो जाएगा। अच्छा ये जो सोलह है, सोलह का मतलब चार स्क्वायर हो जाएगा, सोलह का मतलब कितना हो जाएगा, चार स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला के देखा जाए तो प्रथम चार विषम संख्या, तो प्रथम चार विषम संख्या ये हुआ सोलह, जो कि चार का स्क्वायर है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा, आपका तो आंसर भाई हो जाएगा ए नंबर, ठीक है ना, आपका आंसर ए हो जाएगा। ये बात आ रहा है समझ में। एक कंसेप्ट याद रखना आप लोगों को कि अगर प्रथम चार विषम संख्याओं का योग चार स्क्वायर है, प्रथम दो विषम संख्याओं का योग दो स्क्वायर है, प्रथम तीन विषम संख्याओं का योग अगर तीन स्क्वायर है, तो आपसे पूछा जाए कि प्रथम एन क्या याद रखना बताइए, तो आप लोग को याद रखना यहाँ पे कि प्रथम प्रथम एन विषम संख्या, प्रथम एन विषम संख्या का योग, प्रथम एन विषम संख्या का योग, योग जो होगा ये क्या हो जाएगा बताइए, एन स्क्वायर। प्रथम एन विषम संख्या का योग एन स्क्वायर होगा। प्रथम एन विषम संख्या का योग याद रखना क्या होगा, एन स्क्वायर होगा। इसको दिमाग में रखिएगा, ठीक है ना। अच्छा बताइए यहाँ सम लेना है कि विषम लेना है, तो विषम लेना है, तो विषम में क्या होगा, एन स्क्वायर, याद रहेगा विषम में एन स्क्वायर। आइए इसको देखते हैं। देखिए इसमें क्या लिख रहा है, इसमें क्या लिख रहा है अब देखेंगे आप लोग। तो इसमें जो लिख रहा है ना, देखिए अब यहाँ पे देखिए इसमें क्या लिख रहा है, इस क्वेश्चन को देखा जाए थोड़ा सा। देखिए प्रथम 25 सम संख्या। अच्छा अब की बार बताइए, अब की बार, अच्छा इस क्वेश्चन पे हम बाद में आते हैं, एक काम करिए पहले आप इसको बताइए, बयालीस नंबर बताइए, प्रथम 20 विषम संख्याओं का योग बताना है। अच्छा 20 गो है, अब विषम संख्या है, अब प्रथम है, प्रथम 20 संख्या का योग, तो अभी हम फॉर्मूला आपको बताए एन स्क्वायर, बोलिए बताए कि नहीं बताए? विषम संख्या में एन स्क्वायर तो 20 स्क्वायर आंसर हो जाएगा, याद रखना है। आइए इधर देखिए अब आप लोग, प्रथम 25, अच्छा देखिए प्रथम 25 अब की बार सम संख्या है, सम संख्या, तो सम संख्या में मान लीजिए कि अगर हम दो प्लस चार लेते हैं, आप प्लस हम छह लेते हैं, तीन संख्या लेंगे, एक दो तीन लेंगे तो छह आएगा, अगर एन लेंगे तो, अगर हम एन लेंगे तो टू एन संख्या आएगा।
तो प्रथम यहाँ पे n लेंगे तो ये सम बनता है, दो अगर हम कॉमन लेंगे तो one plus two plus three plus dash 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 n बनेगा। और आप बताइए दो गुणे यहाँ से करेंगे तो n into n plus one, आप एक से लेके n तक का जानते होंगे, ये बाई टू हो जाता है। तो आपके कहने, मेरे कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो फॉर्मूला बनेगा, यहाँ पे जो रिजल्ट बनेगा, ये रिजल्ट बताइए क्या है। तो रिजल्ट क्या है, n into n plus one, ठीक है ना। ये क्या है बताइए, प्रथम, प्रथम n सम संख्या, प्रथम n सम संख्या का, प्रथम n सम संख्या का जो योग होगा, जो योग होगा, जो सम होगा, वो आपका n into n plus one होगा। ये सब काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है और यहां से क्वेश्चन आएगा, n into n plus one होगा। अब n का मान देखिए 25, तो यहाँ 25 आ गुणे क्या चीज 26, अब 25 का गुणा 26 करेंगे तो 650 आएगा, आंसर हो जाएगा 650 ए नंबर। आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर। याद हो, याद रखना है, क्या क्लियर है बताइए। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं भाई, सुनिएगा अब आप लोग एक बात को सब लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिए, सारे लोग ध्यान दीजिए भाई, कुछ कंसेप्ट हम बता रहे हैं, ठीक है ना, उस कंसेप्ट को थोड़ा सा देख ही लीजिए आप। देखिए पहला रिजल्ट हम लिख रहे हैं, प्रथम एन, प्रथम एन, प्रथम एन प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या को हम नेचुरल नंबर कहते हैं, नेचुरल नंबर कहते हैं। तो ये जो नेचुरल नंबर हो जाएगा, इसका जो सम होगा वो क्या होगा बताइए। तो एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डैश डैश डैश, और यहाँ पे बताइए कितनी संख्या है, एन संख्या है। अगर एन संख्या है तो जब एन संख्या हो जाएगा तो आपका आंसर होगा n into n plus one divide by two हो जाएगा, यानी एन तक जाएगा, एक से लेके एन तक जाएगा। दूसरा रिजल्ट याद रखिएगा, प्रथम, प्रथम एन, प्रथम एन विषम संख्या, तो प्रथम एन विषम संख्या अगर स्टार्ट करिएगा तो ये एक आएगा, तीन आएगा, तीन के बाद पांच आएगा, पांच के बाद से डैश डैश, और यहाँ पे टू एन माइनस वन तक आएगा। और ये जो देखिएगा आप तो कितना संख्या है, एन संख्या है, यहाँ पर ये एन संख्या है। तो अगर एन संख्या है, लास्ट टर्म से मतलब नहीं है, अगर एन संख्या है तो हम लोग का आंसर एन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। और उसके बाद से ध्यान दीजिएगा तीसरा नंबर, प्रथम, प्रथम एन सम संख्या, सम संख्या, सम संख्या का जो योग होगा, सम संख्या का जो योग होगा वो क्या होगा बताइए, n into n plus one divide by two हो जाएगा, n into n plus one, sorry ये डिवाइड बाई टू नहीं होगा, सम संख्या में, सम संख्या में बटा में दो नहीं होगा, और नेचुरल नंबर में n into n plus one by two होगा। तो ये तीन फार्मूला याद रखिएगा। <clears throat> उसके बाद और कुछ बता देते हैं, उसको देख लीजिए। एक फार्मूला ये याद रखिएगा कि एक प्लस दो प्लस तीन से लेकर अगर आप एन तक जाते हैं ना, तो इसके लिए याद रखिएगा n into n plus one by two हो जाएगा, ठीक है, पहला फार्मूला। दूसरा आप इसको याद रख लीजिएगा, आप याद रख लीजिएगा कि एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर प्लस अगर एन स्क्वायर आप यूज करिएगा तो इसका जो फार्मूला होगा n into n plus one into two n plus one और डिवाइड बाई आपका सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा ये फार्मूला याद रख लीजिएगा, एक क्यूब दो क्यूब तीन क्यूब, इस पे आ जाएगा एन क्यूब तक, तो इसका बताइए क्या होगा, n into n plus one by two, यानी ये वाला जो थर्ड वाला फार्मूला है ना, जो पहला वाला फार्मूला ये वाला है, इसी का ये स्क्वायर है, इसी का स्क्वायर है, देख लीजिए। तो क्यूब वाला क्या होगा, पहला का स्क्वायर हो जाएगा, तो इसका स्क्वायर कर देना है, ठीक है ना, इसका। तो ये तीन फार्मूला यहाँ पे दिमाग में रखना है। इसके अलावा ध्यान दीजिए कुछ और चीज हम बता देते हैं, उसको माइंड में रखिएगा आप लोग। कभी कभी बीच वाला संख्या का जोड़ आ जाएगा, बीच वाला संख्या का संख्या का जोड़ आ जाएगा, <coughs> तो बीच वाला संख्या का जोड़ आएगा तो उसको आप ऐसे करिएगा, फर्स्ट प्लस लास्ट इंटू, ठीक है ना, आप ऐसे कर लीजिएगा, आप ऐसे कर लीजिएगा कि last plus first into last में से लास्ट माइनस फर्स्ट से पहले वाला, फर्स्ट से पहले वाला, फर्स्ट से पहले वाला वाला और divide by two into gap, two into difference आप यूज कर लीजिएगा। ये फार्मूला कहीं आ जाए तो मान लीजिए कहीं ऐसा आ जाए भाई, कहीं ऐसा आ जाए आपको कि इक्यावन प्लस तिरपन प्लस डैश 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 निन्यानवे तक, ऐसा करके कहीं जोड़ आ जाए, तो बताइए इसको कैसे जोड़िएगा। तो भाई ये बीच पे आ गया, ये बीच वाला संख्या का जोड़ आ गया, बीच में है इक्यावन से है, एक से नहीं शुरुआत हुआ आपकी बार, अब की बार शुरू से शुरुआत नहीं हुआ, अब की बार बीच में से शुरुआत हो गया। तो जब बीच में से शुरुआत हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, हम ये सब फार्मूला जो भी है सब देखिए एक से शुरू है, एक से शुरू है, इसके ऊपर वाला भी देखिएगा एक से शुरू है, शुरू है, और ये सब देखिए ये भी एक से शुरू है, प्रथम है, प्रथम है, प्रथम है, तो प्रथम प्रथम में ये लगेगा। लेकिन अगर आप लोग बीच वाला संख्या का योग निकालिएगा ना, तो इसके लिए आपको यूज करना पड़ेगा ये वाला फार्मूला। कैसे हम यूज करेंगे थोड़ा सा एक बार देख ही लीजिए आप। तो लास्ट प्लस फर्स्ट, इक्यावन में हम निन्यानवे जोड़ेंगे तो इक्यावन प्लस निन्यानवे जोड़ देंगे, इक्यावन प्लस निन्यानवे डेढ़ सौ हो जाएगा।
और लास्ट में से फर्स्ट नहीं घटाएंगे, इसके पहले वाला। तो देखिए तिरपन के पहले इक्यावन अगर है तो इक्यावन के पहले तो उनचास होगा, और इसके दो पहले इक्यावन है तो उनचास होगा। तो निन्यानवे में से उनचास हटाएंगे तो नौ में से नौ गया जीरो और नौ में से चार गया पांच। अब बटा में यहाँ का डिफरेंस दो का है, यहाँ का डिफरेंस दो का है तो टू इंटू डिफरेंस, दो का डिफरेंस है तो चार से भाग दे देंगे और अब सॉल्व कर लेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। मतलब एक एक होता है ना <clears throat> कि इस क्लास के माध्यम से हम आप लोगों को गागर में सागर देने का प्रयास कर रहे हैं, यानी कि एकदम कम से कम समय में आपको बढ़िया बढ़िया वाला कंसेप्ट हम दे रहे हैं, जिससे कि आपका जो कम से कम समय में एकदम बढ़िया से बढ़िया वाला कंसेप्ट दे रहे हैं, जिससे कि आप लोग एकदम क्विक टाइम में कम समय में आपका तैयारी, आपका जो तैयारी है वो एकदम बेहतर हो सके। बात आ रही है समझ में? तो भाई एकदम देखिए लाइक और शेयर नहीं रुकना चाहिए, लाइक और शेयर में कमी करिएगा आप लोग तो देखिए अगला वीडियो लाने में हम कंजूसी कर देंगे, ठीक है ना। अब चलिए देखते हैं, तो एक और क्वेश्चन बनाइए, एक क्वेश्चन और बनाओ बाबू आप लोग सुनो, एक क्वेश्चन और बनाइए। जैसे मान लीजिए कभी कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा जी, ठीक है, आपको क्वेश्चन ऐसे आ गया कि इक्यावन प्लस बावन प्लस तिरपन से लेके आप निन्यानवे तक जोड़िए, ऐसे आ गया, तो क्या कीजिएगा आप लोग बताइए, बताइए आप लोग क्या करेंगे, कैसे जोड़ेंगे भाई, फटाक फटाक एकदम आंसर दीजिए। तो क्या करेंगे हम, फार्मूला यूज करेंगे। अच्छा ये बताइए शुरू से प्रारंभ से है क्या, ये प्रारंभ से है क्या, नहीं है। बताइए ये कहां से है भाई, तो बीच से है, ये बीच से है। और जब कभी भी बीच से रहेगा तो फार्मूला यूज करेंगे last plus first I into last में से फर्स्ट, लास्ट में से लास्ट माइनस फर्स्ट से पहले वाला, पहले वाला, पहले वाला घटाएंगे और उसके बाद से हम इसमें दो आ गुणे क्या करेंगे, दो गुणे जो ये गैप होगा ना, गैप से हम भाग दे देंगे, दो गुणे गैप से भाग दे देंगे। ये फार्मूला एकदम नोट कर लीजिएगा, यही सब आ रहा है आपकी बार। भाई मेरा गेस गलत नहीं हुआ है, बात आ रही है समझ में? अभी तक का मेरा गेस हमेशा सही रहा है, ये एकदम आ ही रहा है। तो बताइए लास्ट प्लस फर्स्ट, तो इसका एक इसको दे देंगे सौ, सौ में पचास जोड़ेंगे तो लास्ट प्लस फर्स्ट डेढ़ सौ इंटू लास्ट में से फर्स्ट नहीं घटाना, लास्ट में से फर्स्ट से पहले वाला घटाना है। तो बताइए तिरपन के पहले बावन, बावन के पहले इक्यावन है, एक कम है, तो आप बताइए इक्यावन के जस्ट पहले क्या है, पचास है। तो लास्ट में से फर्स्ट नहीं, फर्स्ट के पहले वाला ये हटाएंगे और लास्ट में से फर्स्ट के पहले वाला हटाएंगे और फर्स्ट के पहले वाले हटाएंगे का मतलब घटाएंगे, क्योंकि हमको जोड़ना है इक्यावन से, तो उसके पहले वाला हटाएंगे और इसको हटाएंगे का मतलब इसको घटाएंगे। तो बताइए निन्यानवे में से आप पचास घटा दीजिए, नौ में से जीरो गया नौ, नौ में से पांच गया चार, तो बताइए ये बनेगा। और इसमें दो गुणे, यहाँ गैप कितने का, इक्यावन बावन, गैप एक का, तो दो गुणे एक, अब दो से कटेगा ये पचहत्तर, और बाकी गुणा करना, गुणा करना तो आप कर लीजिएगा, ये हम आपको सिखा दिए, तो ऐसे करना। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं भाई, आइए देखते हैं। ये तो हो गया था बयालीस, अब इसको देखिए आप लोग, इसको देखना है, सारे बच्चे इसको देखेंगे और फटाक फटाक बताइए, दिमाग में लाइए, दिमाग में लाने का प्रयास करिए कि इस क्वेश्चन का आंसर ए है, बी है, सी है कि डी है। भाई यही क्वेश्चन आपका सिलेक्शन करवाना है, यही क्वेश्चन सिलेक्शन आपका करवाएगा, तो इसलिए एकदम अच्छे से इसको पढ़िए, समझिए और आंसर दीजिए। क्या होगा इसका आंसर बताइए आप लोग, क्या इसका आंसर होगा? थोड़ा जल्दी से तो कमेंट, कमेंट तो खैर लाइव है नहीं, रिकॉर्डेड क्लास चल रहा है तो, लेकिन आप ही लोग के लिए रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है ना, तो इसको जल्दी से करिए। बताइए निम्नलिखित संख्याओं में कौन सी एक निन्यानवे से ठीक ठीक विभाजित होती है? अच्छा देखिए, आप लोगों को एक टॉपिक पढ़ना है, ठीक है ना, इस क्वेश्चन पे हम बाद में आते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन का पहले एक पॉइंट को समझिए आप, ठीक है ना, एक पॉइंट को समझिए पहले क्या है। आप लोगों को पढ़ना है test of divisibility, test of divisibility, divisibility, divisibility पढ़ना है, टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी पढ़ना है, जिसको हम बोलते हैं विभाज्यता का नियम, विभाज्यता का नियम पढ़ते हैं, विभाज्यता का नियम कहते हैं। तो ये विभाज्यता का नियम आप लोगों को पढ़ना है भाई, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्विक, ठीक है ना, यहाँ पे क्विक रिवीजन लेते हैं, क्विक कंसेप्ट या क्विक रिवीजन करते हैं, ठीक है ना। रिवीजन ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले दो का नियम क्या होता है, दो का नियम, तो दो का नियम आप लोग बताइए क्या होता है। लास्ट एक अंक, लास्ट एक अंक, लास्ट एक अंक होता है, ठीक है ना। दो का नियम होता है लास्ट एक अंक। अगर हम बोले कि कोई संख्या चार का नियम क्या होता है बताइए, चार का, तो बताइए लास्ट का दो अंक चेक करते हैं। यदि कोई संख्या, ध्यान दीजिए, यदि किसी संख्या का लास्ट का दो अंक, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे लेते हैं चार एक दो चार, अगर आपसे ये पूछा जाए कि इकतालीस सौ चौबीस चार से कटेगी कि नहीं कटेगी, तो आप क्या करेंगे, लास्ट का दो अंक पकड़ेंगे। पूरा संख्या चेक नहीं करना है, पूरा संख्या नहीं चेक करके हम लोग चेक करेंगे लास्ट का दो अंक। तो भाई लास्ट का दो अंक ये है, <coughs> आप लोगों को बताना ये चार से कटेगी कि नहीं कट, तो बताइए चार से ये कटेगी कि नहीं कटेगी। और अगर ये चार से कट जाएगी तो रिमाइंडर क्या होगा, जीरो होगा। और रिमाइंडर जीरो अगर हो जाएगा तो आप बताइए ये चार से डिविजिबल होगा। <coughs> इसके बाद हम आते हैं चार के बाद से आठ का नियम। तो आठ का नियम होता है लास्ट का, लास्ट का तीन अंक। आठ के नियम में लास्ट का तीन अंक चेक करेंगे। सोलह का नियम होता है तो सोलह के नियम में चार अंक चेक करेंगे, चार अंक चेक करेंगे, चेक करेंगे। उसके बाद देखेंगे आप लोग, उसके बाद देखिएगा आप लोग समझिए, आठ के बाद सोलह, सोलह में देखिए दो में लास्ट का एक अंक, चार में कितना अंक, दो अंक, और आपका चार के बाद से आठ में तीन अंक, आठ के बाद सोलह में चार अंक चेक करेंगे। उसके बाद दो चार हो गया, तब तीन का नियम। अच्छा तीन में, तीन में हम डिजिटल सम निकालेंगे, तीन में हम डिजिटल सम निकालेंगे, डिजिटल सम निकालेंगे। जैसे आप एग्जांपल समझिए, अगर डिजिटल सम जीरो आ जाए, तीन आ जाए, छह आ जाए, नौ आ जाए, ठीक है ना, या डिजिटल सम अंकों का योग, अंकों का योग अगर तीन से कट जाए तो वह संख्या तीन से डिविजिबल होगा। जैसे दो और एक तीन, तो तीन तीन से कट जाएगा, दो एक तीन से कटेगा, तो ये संख्या थ्री से डिविजिबल है। तीन के बाद से नौ का नियम क्या होता है, तो जो डिजिटल सम है वो नौ से डिविजिबल होना चाहिए। यानी कि जैसे मान लीजिए हम सात दो तीन ले रहे हैं <coughs> तो ये बताइए सात दो नौ हो गया, नौ नौ से कट गया, लेकिन क्या ये तीन नौ से कटेगा? नहीं कटेगा। तो नहीं कटेगा तो इसका मतलब है कि ये नौ से नहीं कटेगा। वही हम एक एग्जाम्पल ले चार पांच सात दो, तो आप लोग बताइए अगर इसके अंकों का योग निकालेंगे, डिजिटल सम निकालेंगे, तो चार एक चार पांच नौ हो गया, और यहाँ पे बताइए सात दो नौ हो गया, तो इसका डिजिटल सम कितना आ गया, जीरो आ गया। तो जीरो में क्या नौ से भाग लगेगा कि नहीं लगेगा? तो लगेगा, तो ये संख्या नौ से कटेगा, तो ये नौ का नियम हो गया। तो आप लोग तीन का नियम सीख लिए, तीन के बाद से नौ का नियम सीख लिए, सीखे कि नहीं सीखे बताइए? आठ का सीख लिए, आठ के बाद से सात का नियम आराम से बता देंगे, ठीक है ना। अब बताइए आप लोग, अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए हम बोले ग्यारह का नियम, ग्यारह का नियम अगर आपसे हम पूछे तो क्या आप लोग जानते हैं, क्या बताइए ग्यारह का नियम क्या होता है? तो देखिए ग्यारह का नियम में जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे लेते हैं, यहाँ पे लेते हैं जैसे फाइव टू, ठीक है ना, फाइव, और यहाँ पे हम आठ लेते हैं, एक संख्या हम लिए।
तो ग्यारह का नियम के लिए आप सब लोग को ये करना है कि आठ आठ दो दस ले लेना है, अल्टरनेट में आठ आठ दो दस ले लेना है, और फिर पाँच पाँच दस ले लेना है, और उसके बाद से ये दोनों को घटा देना है, दस में से दस घटा देना है। ये अगर जीरो आ जाए, ग्यारह आ जाए, बाईस आ जाए, कहने का मतलब है ये सब अगर ग्यारह से कटने वाला आ जाए, अगर ग्यारह से कटने वाला कटने वाला आ जाए तो जो यहाँ पे संख्या होगी ना, ये ग्यारह से डिविजिबल होगी। तो ग्यारह का डिविजिबिलिटी क्या है कि अल्टरनेट डिजिट का सम लेंगे, अल्टरनेट डिजिट का सम लेंगे और दो बंच बनेगा, दो बंच बनेगा, दोनों बंच को आपस में घटाएंगे और घटाने के बाद से अगर जो संख्या प्राप्त होगी वो अगर जीरो मिल जाए, ग्यारह मिल जाए, बाईस मिल जाए, या यूं कहें कि ग्यारह से अगर कटने वाली मिल जाए तो वह संख्या ग्यारह से पूरा पूरा क्या होगी, कटेगी। तो ये ग्यारह का नियम हो गया। अब ग्यारह के नियम के बाद से हम आते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब आप पांच का नियम देखते हैं हम लोग। तो बताइए पांच को हम लिख सकते हैं पांच के पावर एक, पच्चीस का नियम में पांच स्क्वायर लिख सकते हैं, एक सौ पच्चीस का नियम में पांच के पावर तीन लिख सकते हैं। यानी ध्यान दीजिएगा, <coughs> यानी कि इसमें अंक चेक करेंगे, अंक चेक करेंगे। मेरे कहने का मतलब क्या है, ध्यान देंगे सभी लोग। मेरे कहने का मतलब है कि लास्ट लास्ट एक अंक चेक करेंगे, यहाँ पे लास्ट दो अंक चेक करेंगे और यहाँ पे लास्ट तीन अंक चेक करेंगे। यानी कि यानी कि पांच के केस में लास्ट वन एक अंक चेक करिएगा, पच्चीस में लास्ट का दो अंक अगर पूरा पूरा पच्चीस से कट जाए, किसी भी संख्या का लास्ट का दो अंक अगर पच्चीस से कट जाए तो वह संख्या पच्चीस से कटेगी। एक सौ पच्चीस का नियम क्या है, किसी भी संख्या का लास्ट का तीन अंक चेक करेंगे और लास्ट का तीन अंक अगर 125 से कट जाएगी तो वह संख्या 125 से कटेगी। ये 125 का नियम है। तो 125 का नियम, 25 का नियम, 5 का नियम, ये हो गया सब लोग, बात आ रहा समझ में। तो ये हो गया आपका 125 का नियम हो गया। अब देखिए 125 के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक बात को समझते हैं। जैसे मान लीजिए कहीं पे <coughs> कहीं से आपसे पूछ दिया गया, आपसे अगर पूछ गया कि छह का नियम, तो छह के लिए दो और तीन दोनों का चेक करेंगे। यदि कोई संख्या दोनों से कट जाए, दोनों से कट जाए, यदि कोई संख्या दो से भी कट जाए, यदि कोई संख्या तीन से भी कट जाए, तो बताइए दो से कटने के लिए लास्ट का एक अंक चेक करेंगे, आप तीन के लिए क्या करेंगे, अंकों को जोड़ के देखेंगे। यदि कोई संख्या दो और तीन दोनों से कट जाए तो वह संख्या छह से कटेगी। किससे कटेगी, छह से कटेगी। बात आ रहा समझ में? वह संख्या किससे कटेगी, छह से कट जाए। अगर कहीं निन्यानवे का नियम पूछ दे तो निन्यानवे का मतलब नौ गुणे कितना जी, ग्यारह। यदि कोई संख्या नौ से कटे, ग्यारह से कटे, दोनों से कट जाए तो वह संख्या निन्यानवे से कटेगी।
अगर केवल नौ से कटे ग्यारह से नहीं कटे तो केवल नौ से कटेगी, ग्यारह से नहीं कटेगी तो निन्यानवे से नहीं कटेगी। निन्यानवे से कटने के लिए जरूरी है कि वह संख्या नौ से भी कटे और ग्यारह से भी कटे। ये बात आ रहा समझ में? तो इस सबको जानना है। देखिए सात का नियम क्या होता है भाई, सात का नियम, तो सात का नियम ऐसे कुछ करके होता है। जैसे मान लीजिए आपका 175 है यहाँ पे, तो 175 का <clears throat> लास्ट का एक अंक पकड़ना है और इसका दुगुना करना है, तो इसको हटा दीजिए, पांच, इसका दुगुना ले लीजिए, इसका टू टाइम्स ले लीजिए, तो पांच का दुगुना दस हो गया, सत्रह में से दस गया सात आ गया। भाई सत्रह में से दस गया कितना आ गया, सात। अब बताइए क्या ये सात सात से कटेगा? ये सात सात से अगर कटेगा तो पूरा का पूरा एक सौ पचहत्तर सात से कटेगा। अगर हम एक सौ तैंतीस ले लेते हैं, तीन का दुगुना बताइए, तीन हटाइए, तीन का दुगुना छह, तेरह में से छह गया कितना, सात। क्या सात सात से कटेगा? कटेगा तो एक सौ तैंतीस कटेगा। तो इस सात का नियम है। सात का और भी बहुत नियम होता है, और ट्रिपल वाला भी नियम होता है सात का। सात का नियम ऐसा भी होता है भाई, seven three two five nine three, तो ऐसे ट्रिपल बनाते हैं, इसमें से इसको घटाते हैं, उसके बाद भी चेक करते हैं। लेकिन हमको नहीं लग रहा है कि सात हार्ड होता है और इस लेवल का क्वेश्चन bihar ssc में आएगा, इसलिए इस चीज को छोड़ रहे हैं। फाउंडेशन बैच में तो एक से एक डिविजिबिलिटी का क्वेश्चन करवाते हैं, सारे बच्चे जानते हैं, ठीक है ना। चलिए आइए, आइए अब हम अब हम सोच अब हम चाहते हैं कि आप लोग इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट लीजिए। बताइए <coughs> बताइए बनेगा क्या, जल्दी से आंसर बताइए, बना पाइएगा? बताइए आप लोग क्या बनाइए, क्या आंसर होगा? अच्छा, निन्यानवे से कटे, निम्नलिखित संख्याओं में कौन सी एक निन्यानवे से ठीक ठीक विभाजित होगी? निन्यानवे से ठीक ठीक विभाजित होगी, होती है। निन्यानवे का मतलब आप लोग बताइए क्या होगा, तो नौ गुणे कितना होगा, ग्यारह हो जाएगा, नौ गुणे ग्यारह। यदि कोई संख्या नौ से कटे ग्यारह से कटे तो वह निन्यानवे से कटेगी। <coughs> बताइए। अच्छा, अब नौ का नियम लगाते हैं हम लोग, बताइए नौ का नियम, तो बताइए सात आ दो नौ हो गया यहाँ पे, चार छह दस आ दस सात सत्रह, सत्रह <coughs> सत्रह का मतलब आठ हो गया, जोड़ेंगे तो चार छह दस, दस सात सत्रह, सत्रह का मतलब आठ हो गया। क्या ये आठ नौ से कटेगा? नहीं, तो कैंसिल। जब यह संख्या नौ से नहीं कटेगा तो जब नौ से नहीं कटेगा तो क्या निन्यानवे से कटेगा? आप ही लोग बताइए। अरे निन्यानवे से कटने के लिए नौ और ग्यारह दोनों से कटना है। जब पहले से नहीं कटा, तो बताइए निन्यानवे से कहाँ कटेगा, तो छोड़ दीजिए। अब इसको देखिए सात एक आठ एक नौ आठ तीन ग्यारह, ग्यारह का मतलब दो होता है, ये कटेगा क्या? नहीं कटेगा। यहां देखिए सात एक आठ एक नौ जोड़ना है, नौ आएगा तो नौ को हटा देना, नौ आएगा तो नौ को हटा देना, नौ कट जाएगा, ठीक है ना। और आठ आठ दो दस, दस जो है कटेगा क्या? नहीं कटेगा। तो जब तीन को नहीं कटेगा तो अब बताइए चेक करना है, बुर्बक हैं आप लोग, अरे चेक नहीं करना, डायरेक्ट मारना है, इसको खटाक देना, एकदम मारिए। बताइए आठ पांच तेरह, तेरह देखिए ना छह तीन नौ कट गया, पांच पांच दस, दस आठ अठारह, अठारह का मतलब नौ, क्या ये कटेगा कि नहीं? नौ। अच्छा एक चीज और हम करते हैं, नौ से तो कट गया, आंसर तो पक्का यही है, लेकिन अभी कौन सा हड़बड़ी है, कौन सा एग्जाम है कि डायरेक्ट मार के आगे बढ़े भाई, थोड़ा सा इसको समझते भी हैं। हम ग्यारह का नियम भी चेक कर लेते हैं। ग्यारह का नियम आठ आठ छह चौदह, आठ छह चौदह, चौदह पांच बताइए उन्नीस हो गया, <clears throat> माइनस पांच तीन कितना हो गया, आठ हो गया, पांच तीन आठ, उन्नीस में से आठ गया ग्यारह आ गया। क्या ग्यारह ग्यारह से कटेगा कि नहीं कटेगा? तो ये एक ऐसा संख्या है जो नौ से भी कट रहा है और नौ के अलावा ग्यारह से भी कट रहा है। तो जो संख्या नौ और ग्यारह दोनों से कटेगा वो आपके निन्यानवे से कटेगा और निन्यानवे से कटने वाली यही संख्या। आइए इस क्वेश्चन को समझते हैं भाई। इस क्वेश्चन को देखिए, बनाइए। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखिए और बनाइए। देखिए इसको कैसे बनाया जाए। पचहत्तर जीरो सत्तर के निकटतम ऐसा कौन सी संख्या है जो पैंसठ से जो पैंसठ से विभाज्य हो। एक एग्जाम्पल समझिए तो आप लोग, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं तैंतीस, और तैंतीस में मान लीजिए आपको भाग लगाना सात से, ठीक है, और बताना है कि तैंतीस के निकटतम कौन सी संख्या है। आप लोग को बताना है कि तैंतीस के निकटतम ऐसी कौन सी संख्या है जो परफेक्ट स्क्वायर है, ये बताना है कि तैंतीस के निकटतम ऐसी कौन सी संख्या है जो परफेक्ट स्क्वायर, ये बताना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले सात से भाग लगाएंगे। बताइए सात चौक अट्ठाईस होता है, अट्ठाईस हो गया, तो यहां बच गया तैंतीस में अट्ठाईस आ गया, क्या आ गया, पांच आ गया भाई, तो पांच आ गया। तैंतीस में अट्ठाईस घटेगा तो पांच आ गया। अब एक बात बताइए, क्या ये ये जो तैंतीस है क्या सात से कटेगा कि नहीं कटेगा? तो नहीं कटेगा, इसलिए नहीं कटेगा कि रिमाइंडर कितना आया है, पांच आया है। अच्छा, कटने के लिए दो चीज हो सकता है, कटने के लिए दो चीज हो सकता है, या तो ये पांच नहीं जीरो आता और नहीं तो यहाँ पे दो आता। मेरे कहने का मतलब है दो के संभव है, या तो इसमें दो जोड़ देंगे तो सात आएगा, तो सात से सात कट जाएगा, या इसमें से पांच घटा देंगे तो जीरो आ जाएगा, और अगर जीरो रिमाइंडर आया होता तो पूरा पूरा क्या हो जाता, कट जाता। अब एक बात देखिए आप लोग, दो जोड़ेंगे, अगर हम दो, मान लीजिए हम बीच में यहाँ खड़े हैं, दो जोड़ेंगे तो इत, दो यूनिट आगे बढ़ेंगे, दो जोड़ेंगे तो दो यूनिट आगे, दो यूनिट आगे बढ़ेंगे, और यहाँ पांच घटाएंगे तो पांच यूनिट पीछे जाएंगे। तो नजदीक कौन होगा? दो यूनिट आगे जाना, भाई दो आगे जाना नजदीक है, इसके निकटतम में, मेरे निकटतम में दो आगे है, पांच पीछे जाएंगे तो भाई दूर हो जाएगा। तो निकटतम में दो जोड़ना है तो दो जोड़ के बोलेंगे कि तैंतीस में अगर हम दो जोड़ देंगे ना तो पैंतीस एक ऐसी संख्या है जो सात से पूरा पूरा कटेगी और वो तैंतीस के निकटतम होगी, थर्टी थ्री के निकटतम होगी, तो यहाँ पे जोड़ देंगे। बात आ रहा समझ में? अच्छा, अगर नहीं आया तो एक और एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए एक संख्या चौवन है और आप लोगों को बताना है कि इस चौवन में चौवन के निकटतम, आप लोगों को बताना है कि चौवन के निकटतम ऐसी कौन सी संख्या है जो पांच से पूरा पूरा कट जाएगी, पांच से विभाजित हो जाएगी। तो इसके लिए आप आराम से एकदम पांच से भाग लगाइए, पांच एकम पांच, यहाँ कट जाएगी, बचेगी यहाँ पे चार। अब देखिए, अब चार भाग नहीं लगेगा तो जीरो तो खैर यहाँ देंगे। अब देखिए पांच से कटने के लिए दो केस बनता है, या तो एक जोड़ दें पांच पे पहुंच जाए तो पांच से पांच कटेगा, या इसमें से चार घटा दें तो जीरो आ जाएगा तो पांच से भाग लग जाएगा। तो दो केस है। क्या ये क्लियर है कि नहीं है बताइए। <clears throat> अब देखिए एक जोड़ना, पहला केस है एक जोड़ना, एक जोड़ना, और दूसरा केस है चार घटाना। एक जोड़ेंगे तो एक यूनिट आगे जाएंगे तो ये नजदीक होगा, अरे एक हाथ आगे जाएंगे तो नजदीक होगा, और चार हाथ पीछे जाइएगा, एक हाथ, दो हाथ, तीन हाथ, चार हाथ, तो नजदीक होगा कि दूर होगा? तो घटाना वाला दूर होगा और यहाँ पे जोड़ने वाला क्या होगा, नजदीक होगा इस केस में। बात आ रहा समझ में? तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जोड़ेंगे, जोड़ के बताएंगे, ठीक है ना। <clears throat> वैसे ही यहाँ पे आप बताइए तो इसमें आपका पचहत्तर जीरो सत्तर, तो इसमें हम भाग लगाते हैं पैंसठ से, पैंसठ से, पैंसठ है कम पैंसठ, जीरो एक आ जाएगा जीरो, पैंसठ है कम पैंसठ, पैंतीस आ जाएगा। उसके बाद देखना है <clears throat> सात आ जाएगा फिर से ना। अब भाग लगाइए तो देखिए कितना आ रहा है पैंसठ से, तो पैंसठ से भाग लगाइए, छह पाँच तीस, पांच बार में जाएगा क्या, हम पांच बार में जाएगा, पांच पाँच पच्चीस, दो हाथ में छह पाँच तीस, आप तीस में दो जोड़ेंगे बत्तीस आ जाएगा, सात में पांच गया दो आ जाएगा, और पांच में दो गया तीन आ जाएगा बत्तीस। अब हम एक जीरो उतारेंगे, और पैंसठ से इसमें भाग देंगे तो हम भाग देंगे। अब की बार देखिए पैंसठ से हम भाग देंगे तो लगता है चार बार में जाएगा, पाँच चौका बीस हो जाएगा, छः चौका चौबीस हो जाएगा और चौबीस और दो छब्बीस हो जाएगा। अब हम घटाते हैं यहाँ पे, तो बताइए घटाने के बाद क्या आएगा यहाँ पे, तो जीरो आ जाएगा। बारह में से छः गया छः आ जाएगा, ये कट गया। तो अगर आपसे पूछा जाए क्या ये पचहत्तर जीरो सत्तर पैंसठ से पूरा पूरा कटेगा, तो नहीं कटेगा। पूरा पूरा कटता तो रिमाइंडर आ जाता। अब पूरा पूरा कटने का दो रास्ता है, या तो इसमें पांच जोड़ दीजिए और या तो इसमें से साठ घटा दीजिए। अरे साठ घटाएंगे तो जीरो पे पहुंच जाएंगे और पांच जोड़ेंगे तो पैंसठ पे पहुंच जाएंगे। अब आप लोग बताइए निकटतम कौन है, पांच जोड़ना निकटतम है कि साठ घटाना निकटतम है? पांच जोड़ेंगे तो पांच यूनिट आगे जाएंगे और साठ घटा देंगे तो साठ यूनिट पीछे चल जाएंगे। तो मेरे को तो लग रहा है कि साठ बहुत दूर हो जाएगा, तो पांच जोड़ना ही इजी है, पांच जोड़ेंगे तो नजदीक रहेंगे। तो आप बताइए जो ये पचहत्तर जीरो सत्तर है इसमें हम पांच जोड़ देंगे तो मिल जाएगा पचहत्तर जीरो, क्या मिल जाएगा पचहत्तर। तो यही मेरा राइट आंसर हो जाएगा, यही मेरा राइट आंसर हो जाएगा। बताइए क्या ये समझ आया कि नहीं आया? तो हम लोग का आंसर ये हो जाएगा भाई, ठीक है ना, पचहत्तर जीरो पचहत्तर। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। बाकी ऑप्शन से भी चेक किया जा सकता है भाई, ऑप्शन से भी चेक कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन से भी टाइम ठीक ठाक लग ही जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब क्वेश्चन पढ़िए, यदि किसी संख्या में इक्कीस जोड़ा जाए, यदि कोई संख्या x में इक्कीस जोड़ा जाए, इक्कीस जोड़ा जाए, इक्कीस जोड़ा जाए तो वह अपनी तिगुनी संख्या के, अपनी तिगुनी संख्या के, अपनी तिगुनी संख्या से सात कम, सात कम हो जाती है, तिगुनी से सात कम हो जाती है। वह संख्या निकालना है, वह संख्या क्या है ये निकालना है। तो क्या करेंगे बताइए, थ्री एक्स में एक्स जाकर माइनस होगा टू एक्स, ये सात आएगा तो माइनस सात आएगा, प्लस सात, इक्कीस में सात जोड़ेंगे अट्ठाईस हो जाएगा, दो से कटेगा कितना बार में, चौदह बार में, आंसर चौदह। आइए इस क्वेश्चन को देखिए आप लोग, देखिए <clears throat> अभी हम आप लोगों को बताए थे कुछ नियम, अभी हम आपको डिविजिबिलिटी का नियम बताए थे, डिविजिबिलिटी का। तो बताइए दो से कटने का नियम क्या है, मन में लाइए आप सारे लोग। दो से कटने के लिए कितना अंक चेक करेंगे, तो देखिएगा दो से कटने के लिए एक अंक, चार से कटने के लिए लास्ट का दो अंक, आठ से कटने के लिए लास्ट, लास्ट का तीन अंक, सोलह से कटने के लिए लास्ट का चार अंक, बत्तीस कटने के लिए लास्ट का पांच, लास्ट का पांच अंक, पांच से कटने के लिए लास्ट का एक अंक चेक करेंगे, पच्चीस के लिए दो अंक चेक करेंगे, एक सौ पच्चीस के लिए तीन अंक चेक करेंगे, तीन के लिए डिजिटल सम जीरो तीन छह नौ होना चाहिए, नौ के लिए डिजिटल सम नौ या जीरो होना चाहिए, सात के लिए लास्ट अंक का दुगुना करके घटाएंगे और चेक करेंगे। और आप बताइए छह के लिए क्या करेंगे, तो दो गुणे तीन, दो गुणे तीन, जो संख्या दो से भी कटे तीन से भी कटे, वह संख्या किससे कटेगी, छह से कटेगी। क्या ये बात आ रहा समझ में? तो ये सारा चीज। ग्यारह का नियम क्या है, अल्टरनेट लेंगे, अल्टरनेट लेंगे, दोनों आएगा दोनों को घटाएंगे और घटा कर देखेंगे ग्यारह से कट गया तो पूरा संख्या कटेगा, नहीं कटेगा तो नहीं कटेगा। तो ये सब नियम को याद रखेंगे। और बताइए दो से कटने के लिए लास्ट का एक अंक, चार से कटने के लिए लास्ट का दो अंक, तो लास्ट का एक अंक दो अंक, जो संख्या चार से कटेगी वो तो दो से कटबे करेगी, जो जो चार से कटेगा वो दो से तो कटेगा ही। तो चार के लिए छब्बीस नहीं, बाईस नहीं, अड़तीस नहीं, छिहत्तर इज द राइट आंसर. बोलिए क्या क्लियर है, क्या बताइए। आइए इसको देखिएगा क्या है क्वेश्चन भाई। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखना है सबको। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, बताइए क्या कैसे करें। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर इक्यावन आप सारे लोग देखेंगे। सत्रह से चौरासी के बीच ऐसी कितनी प्राकृत संख्या है जो छह से पूर्णतः विभाजित है, छह से पूर्णतः विभाजित है। देखिए क्वेश्चन ये है कि सत्रह से चौरासी के बीच, अच्छा के बीच, तो यानी कि अठारह से लेकर अठारह से लेकर तिरासी तक, इसका मतलब ये हुआ। तो इसके बीच में ऐसी कितनी संख्या है जो छह से कटेगी, तो बताइए ना। अगर 18 से लेना है तो 18 हो जाएगा, 18 के बाद से 24 हो जाएगा, 24 के बाद 30 हो जाएगा, 36 हो जाएगा, 6 से कटने के लिए 42 हो जाएगा, 48 हो जाएगा, 48 में 6 जोड़ेंगे तो चौवन हो जाएगा, 60 हो जाएगा, छियासठ हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा, बहत्तर के बाद 80 हो जाएगा। बताइए बहत्तर के बाद बहत्तर छः अठहत्तर, यानी अठहत्तर हो जाएगा। अठहत्तर के बाद चौरासी के बीच, तो चौरासी नहीं, चौरासी भी होगा लेकिन चौरासी को नहीं लेना है क्योंकि के बीच है, तो अठहत्तर तक ही लेंगे, चौरासी को नहीं लेंगे, इसके पहले लेंगे। या सत्रह के ऊपर अठारह को लेंगे, सत्रह के ऊपर अठारह को लेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, तो हम लोग का जो आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। बताइए कितना आंसर हो जाएगा, ग्यारह। क्या ये क्लियर है?
अब एक बात समझिए, तो इससे रिलेटेड कुछ और हम क्वेश्चन करवाते हैं, उसके बाद इसका और बढ़िया से हम सॉल्यूशन देंगे आपको, ठीक है ना। केवल आप बढ़िया से पढ़िए, लाइक करना ना भूलिएगा, लाइक तो करना एकदम जरूरी है भाई, आप लोग के लिए इतना रात हम जाके रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। <clears throat> तो लाइक करिए, शेयर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, चैनल को सब्सक्राइब करवाइए, ताकि हम लोग भी चैनल, जो हमारा चैनल पीछे है यूट्यूब में, हम लोग बहुत पीछे हैं, थोड़ा हम लोग भी यूट्यूब में आगे आए, ठीक है ना। चलिए आइए देखते हैं अब। <clears throat> तो इस क्वेश्चन को हम थोड़ा समझाते हैं दूसरे तरीका से। सुनिए, अगर मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा पूछे कि एक से लेकर, ऐसा कहीं क्वेश्चन आपसे पूछे कि एक से लेकर सौ तक, एक से लेकर सौ तक ऐसी कितनी संख्या है, <clears throat> ऐसी कितनी संख्या है, एक से लेकर सौ तक ऐसी कितनी संख्या है, संख्या है जो एक से लेकर सौ तक ऐसी कितनी संख्या है जो सात से सात से डिविजिबल हो, सेवन से डिविजिबल हो। मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन आ जाए आपको, सात से डिविजिबल हो, तो करना क्या है भाई, देखिए आपको ये सौ ले लेना है। जब कभी भी एक से स्टार्ट होके सौ तक जाएगा ना, जहां तक जाएगा सौ तक, सौ तक, तो सौ को ले लेना है और सौ में सात से भाग लगा देना है। <clears throat> समझ रहे हैं? अब भाग लगा के देखिए, सात एकम सात, दस में सात गया तीन पे जीरो, सात चौक अट्ठाईस, दो बटा सात आएगा। इससे कोई मतलब नहीं रखना है। इसका मतलब हुआ कि एक से लेकर सौ तक में चौदह ऐसी संख्या है ना, चौदह ऐसी संख्या है जो कि जो कि आपके जो सात है ना, सात से डिविजिबल है। कितनी संख्या है? चौदह। कहिए तो काउंट कर देते हैं। चलिए देखिएगा, सात से कटने के लिए सात आएगा, चौदह आएगा, इक्कीस आएगा, अट्ठाईस आएगा, पैंतीस आएगा, बयालीस आएगा, उनचास आएगा, उनचास के बाद बोलिए छप्पन आएगा, छप्पन के बाद से तिरसठ आएगा, तिरसठ के बाद से सत्तर आएगा, सतहत्तर आएगा, सतहत्तर सात चौरासी आएगा, चौरासी के बाद से इक्यानवे आएगा, और इक्यानवे के बाद कितना आएगा? अंठानवे आएगा। तो कुल मिला के देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ के बाद से दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, यानी कुल मिला के कितना संख्या आ गया? चौदह। तो चौदह संख्या, ये चौदह आ गया। अब कहिएगा कि सर ये दो क्यों आया? तो इस दो के आने के पीछे क्या है कि सौ तक में इसके आगे में दो ऐसी संख्या निन्यानवे और सौ है, निन्यानवे और इसके आगे में दो गो संख्या सौ है, ये दो गो संख्या में निन्यानवे और सौ है जो सात से नहीं कट पा रही है, और यही रीजन है कि दो आया था। बात आया समझ में? तो ऐसे क्वेश्चन आएगा तो ऐसे बनाइएगा। एक क्वेश्चन और हम देते हैं, देखना बाबू आप लोग, इसको रहने देते हैं ताकि आपका पीडीएफ, आपका जो पीडीएफ होगा ना, ये सारा का पीडीएफ आप हम टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर देंगे और उसको एक बार देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। आइए इसको समझते हैं हम लोग।
एक क्वेश्चन ऐसे दे दे, मान लीजिए एक से लेकर एक से लेकर 500 तक में सत्रह से कटने वाली, सत्रह से कटने वाली कितनी संख्या है, कटने वाली कितनी संख्या बताइए, कितनी संख्या है, ये क्वेश्चन आ जाए तो क्या करेंगे बताइए। लास्ट वाला 500 में 17 से भाग देंगे, 17 दूना चौंतीस, 50 में चौंतीस गया 16, 100 आ गया 60, 17 से जाएगा 9 बार में, 17 नवा एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन, तो बताइए कितना संख्या, 29 संख्या है। तो ऐसे बना लेंगे। अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाए बताइए, 200 से 300 के बीच के बीच बीच सात से कितनी कटेगी, सात से कितनी कटेगी, कितनी संख्या कटेगी। अगर ये कहीं क्वेश्चन आपके bihar ssc में आ गया, सचिवालय में आ गया, ठीक है ना, तो bihar ssc में अगर ये क्वेश्चन आ जाएगा तो कैसे बनाइएगा आप लोग बताइए। 200 से 300 के बीच, तो बीच है तो इसमें हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, 201 से लेकर और यहाँ पे 299 तक करेंगे। 300 के बीच है तो 300 को छोड़ेंगे 299 तक। तो सबसे पहले देखिए ये बीच वाला है, इसका शुरुआत एक से नहीं हुआ है तो हम 299 ले लेंगे और इस 299 में हम सात से भाग देंगे, सात चौक अट्ठाईस, उनतीस में अट्ठाईस गया एक, एक पे नौ उन्नीस, सात दूना चौदह, तो बयालीस संख्या है। एक से लेकर एक से लेकर दो सौ निन्यानवे तक बयालीस है, उसमें से एक से लेकर एक से लेकर दो सौ तक, एक से लेकर दो सौ निन्यानवे तक जाएंगे और उसमें से एक से लेकर दो सौ तक क्या करेंगे, घटा देंगे, तो दो सौ एक से लेकर दो सौ निन्यानवे तक मिल जाएगा। तो इस दो सौ में हम सात से भाग देंगे, सात दूना कितना चौदह, छह बचेगा छह पे जीरो, सात आठ छप्पन अट्ठाईस। यानी आंसर करने के लिए हम बयालीस में से क्या करेंगे, अट्ठाईस को माइनस कर देंगे और आपका आंसर कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। तो ये वाला कंसेप्ट हम यूज कर लेंगे। बताइए ये भी तो क्वेश्चन दे सकता है ऐसे करके। अब बात को समझना आप लोग को, कभी कभी ऐसे दे देगा कि 300 तक, 300 तक ऐसी कितनी संख्या है, ऐसी कितनी संख्या है, कितनी संख्या है, 300 तक ऐसी कितनी संख्या है, ऐसी संख्या है 300 तक ऐसी कितनी संख्या है जो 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 तीन एवं तीन एवं सात दोनों से दोनों से डिविजिबल हो, डिविजिबल हो। तो इसके लिए क्या करिएगा, इसके लिए तीन और सात, तीन और सात का मतलब दोनों का एलसीएम, दोनों का एलसीएम ले लेंगे। और आप बताइए सात और तीन का एलसीएम कितना हो जाएगा, इक्कीस, इक्कीस से कटना चाहिए। यदि कोई संख्या तीन से भी कटे सात से भी कटे तो इसके लिए जरूरी है कि वह संख्या तीन और सात दोनों के एलसीएम से कटना चाहिए। <clears throat> बताइए किससे कटना चाहिए? तीन और सात का मतलब किससे? दोनों के एलसीएम से कटना चाहिए। तो दोनों का एलसीएम तीन और सात का एलसीएम इक्कीस हो गया। तो हम क्या करेंगे? तीन सौ में इक्कीस से भाग लगाएंगे, इक्कीस से कम इक्कीस, तीस में इक्कीस गया नौ, नौ पे जीरो नब्बे, इक्कीस से भाग लगाएंगे, इक्कीस चौक चौरासी, यानी कितनी संख्या है? चौदह संख्या है। तो आपका आंसर हो जाएगा, कितना आंसर हो जाएगा भाई? चौदह हो जाएगा। बात आ रहा समझ में? क्लियर है? तो अब बताइए एक क्वेश्चन और देते हैं। देखिए इसको बना लीजिए आप, इसको बना लीजिएगा, ध्यान दीजिए। तीन सौ तक ऐसी कितनी संख्या है, कितनी संख्या है, संख्या है, संख्या है जो, जो चार एवं एंड छः, चार एवं छः दोनों से कटे, दोनों से कटे। तो इसके लिए क्या करिएगा बताइए? सबसे पहले चार एंड फोर एंड सिक्स लिख रहा है ना, तो इसका एलसीएम निकालेंगे। तो बताइए छह और चार का एलसीएम बारह होगा, चार और छह का एलसीएम एक ऐसी संख्या जो दोनों से कटे, जो संख्या बारह से कटेगी वह चार से भी कटेगी और छह से भी कटेगी। तो चार और छह से कटने के लिए अलग अलग नहीं बनाएंगे, चार और छह के लिए क्या करेंगे? तो चार और छह के लिए दोनों का एलसीएम निकालेंगे भाई, और दोनों का एलसीएम बारह हो जाएगा। जो संख्या बारह से कटेगा वो चार से भी कटेगा, छह से भी कटेगा, हम बना लेंगे। बताइए कैसे निकालेंगे भाई, देखना आप लोग। तो बताइए तीन सौ में हम डायरेक्ट भाग देंगे, कितना से? बारह से भाग देंगे, बारह दूना चौबीस, तीस में बारह दूना चौबीस बचेगा छह, तो छह पाएगा जीरो साठ, बारह पच्चीस साठ, यानी आंसर हो जाएगा पच्चीस को। आंसर कितना हो जाएगा? पच्चीस को। और इस टाइप का एक और क्वेश्चन देखिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। <coughs> क्वेश्चन ये है भाई, कभी कभी ऐसे लिख दे लिख देगा कि दो सौ तक ऐसी संख्या निकालिए, दो सौ तक, दो सौ तक ऐसी कितनी संख्या है, ऐसी कितनी संख्या है, संख्या है जो, जो दो या सात, दो या सात, दो, दो या सात से कटे, दो या सात से कटे, दो या सात से कटे। तो देखिए या वाला क्वेश्चन आ गया भाई। इसके पहले वाला क्वेश्चन को देखिएगा, एंड था उसमें, देखिए इसमें, इसमें क्या था? एंड था, इसमें एंड था, हिंदी में और था, हिंदी में और था, एंड रहेगा, और रहेगा, तथा रहेगा, इस टाइप का रहेगा, एवं रहेगा। लेकिन इसमें क्या है? या रहेगा, अथवा रहेगा, अथवा रहेगा, इंग्लिश में और रहेगा। तो एक बात समझिए, आप इस बात को समझिएगा, यदि कोई संख्या दो से कटती है, मान लीजिए इस वेन डायग्राम में है, दो से कटना ये है, और सात से कटने वाली संख्या इसमें है। तो हम क्या करेंगे, दो से काउंट करेंगे तो ये वाला आ जाएगा, सात से काउंट करेंगे तो ये वाला आ जाएगा। तो ये वाला बीच वाला जो पर्सन होगा ना, कुछ ऐसी भी संख्या होगी जो दो से भी कटेगी और साथ में सात से भी कटेगी। तो ये वाला संख्या दो बार काउंट हो जाएगा, दो में भी काउंट हो जाएगा, सात में भी काउंट हो जाएगा, तो दो बार काउंट हो जाएगा। तो ऐसी संख्या को एक बार घटा लेंगे। आप याद करिए, आप फॉर्मूला भी पढ़े होंगे, ए या बी का फॉर्मूला, ए या बी बराबर होता है A plus B minus A intersection B. या को यूनियन बोलते हैं, या को क्या बोलते हैं, यूनियन बोलते हैं। तो ये फॉर्मूला आप जानते हैं। तो आप बताइए दो से कटे और सात से कटे, तो सबसे पहले दो वाला निकाल दीजिए, दो सौ बटा सात कर दीजिए, दो सौ बटा दो कर दीजिए, सौ संख्या, सौ संख्या दो से कटेगी। दो सौ में सात वाला निकाल दीजिए, तो सात सात एकम सात दूना चौदह, बीस में चौदह गया छह पे जीरो, साठ, सात आठ छप्पन, अट्ठाईस सौ संख्या सात से कटेगी। और इसके बाद आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग देख लीजिएगा इसके बाद से ना, इसके बाद मान लीजिए कि 200 में 200 में दो और सात दोनों से कटे, यानी चौदह से कटने वाली संख्या चौदह एकम चौदह, बीस में चौदह गया छह, छह पे जीरो साठ, चौदह चौका छप्पन, <clears throat> यानी चौदह को संख्या होगी जो दोनों से कटेगी। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे बताइए आप लोग, दो से कटे लेंगे, सात से कटे लेंगे, दो जोड़ेंगे और दोनों से कटे उसको क्या करेंगे, घटाएंगे। क्योंकि दो से कटे सात से कटे में दो वाला सात वाला काउंट हो गया होगा, तो चौदह वाला जो है ना वो दो में भी आया होगा और सात में भी आया होगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, सौ प्लस अट्ठाईस माइनस चौदह कर दीजिए, सॉल्व कर दीजिएगा तो एक सौ चौदह आपका आंसर हो जाएगा। तो ये सब बातों का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और <clears throat> इसके बाद से देखेंगे कभी एक क्वेश्चन और बनेगा, क्या बनेगा, ऐसी कितनी संख्या होगी जो नहीं कटे, तो नहीं कटे के लिए टोटल संख्या काउंट कर लेंगे और उसमें से जितनी संख्या होगी कटने वाली वो काउंट कर लेंगे, उसको माइनस कर देंगे, आंसर आ जाएगा। इसके अलावा जब हम प्रैक्टिस सेट करवाएंगे ना तो उसमें हम एक ट्रिक भी बता देंगे आप लोगों को, ठीक है। आइए इसको देखिए, बनाइए इसको आप लोग। तो उस टाइप का आप सारा क्वेश्चन हम कवर कर दिए हैं, अगर क्वेश्चन जो भी आएगा आपसे बन जाएगा। चलिए आइए इसको देखिए भाई, क्या लिख रहा है यहां पर देखेंगे। तिरालीस हजार दो सौ सोलह में कौन सी न्यूनतम संख्या घटाई जाए ताकि यह 123 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। देखिएगा, जैसे मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन दे दिया जाए कि बयालीस से बयालीस में कम से कम क्या घटाए। मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा आ जाए मेरे दोस्त कि बयालीस में से कम से कम क्या घटाएं, बयालीस में से कम से कम क्या घटाएं कि वह संख्या बयालीस में से कम से कम क्या घटाएं कि वह संख्या दस से पूरा पूरा कट जाए। तो कैसे बनाइएगा आप ही लोग बताइए कैसे बनाइएगा। तो सबसे पहले दस से हम भाग देंगे, अरे दस चौका चालीस हो जाएगा, और बताइए कितना आ गया रिमाइंडर, दो। तो क्या ये दस से बयालीस कटने वाला है? नहीं कटने वाला है। आपसे अगर हम पूछे कि ये जो बयालीस से बयालीस क्या ये दस से कटेगा? तो नहीं कटेगा। क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि यहाँ पे रिमाइंडर प्लस टू आ गया है। अच्छा, प्लस टू का मतलब कम है कि ज्यादा है? तो ज्यादा है, प्लस का मतलब ज्यादा है। ये बयालीस दस से कटने से ज्यादा है, तो घटाई जाने वाली संख्या जितना ज्यादा है उतना घटा देंगे। तो घटाई जाने वाली संख्या कितना है, दो। अगर इसमें से दो हम घटा देंगे तो घटा देंगे तो ये पूरा पूरा क्या हो जाएगा, कट जाएगा, पूरा पूरा कट जाएगा। तो इसमें दो तरह का क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन आता है घटाई जाने वाली और एक आता है जोड़ी जाने वाली। क्या क्वेश्चन आता है? घटाई जाने वाली और एक आता है जोड़ी जाने वाली। तो पहले तो घटाई जाने वाली संख्या देख लीजिए और उसके बाद जोड़ी जाने वाली हम एक, एक अपने मन से करा देंगे। एक और एग्जाम्पल देते हैं, मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा दे दिया जाए, क्वेश्चन ऐसा दे दिया जाए कि पैंसठ में से कम से कम क्या घटाएं कि सात से सात से जब भाग दिया जाए, पैंसठ में से कम से कम क्या घटाएं, वह न्यूनतम संख्या घटाएं कि जब हम सात से डिवाइड करें तो पूरा पूरा कट जाए। तो बताइए सात से भाग देंगे, सात नवा तिरसठ, और आप बताइए कितना जाएगा, प्लस टू, ये प्लस टू रिमाइंडर है, प्लस टू ज्यादा है तो जितना ज्यादा होगा उतना माइनस कर देंगे तो माइनस टू, आंसर हो जाएगा कि दो घटा देंगे तो पूरा पूरा डिविजिबल हो जाएगा। तो ये बात आ रहा है समझ में आप लोग को? अगर ये चीज समझ में आ रहा तो देखिएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि तिरालीस दो सौ सोलह, तिरालीस दो सौ सोलह से कौन सी न्यूनतम संख्या, न्यूनतम संख्या घटाई जाए ताकि 123 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। 123 से पूर्णतः विभाजित हो जाए तो भाग लगाइए भाई, 123 का पहाड़ा पढ़िए आप लोग, तो तीन बार में, चार बार में जाएगा क्या? नहीं, चार बार में नहीं जाएगा, तीन बार में जा सकता है। तीन तिरी के नौ, तीन दूना छः, तीन एकम तीन हो गया। यहाँ पे बारह में से नौ गया, तीन आ गया, बारह में से नौ गया, तीन आ गया, यहाँ बचेगा बारह, बारह में से नौ तीन आ गया, यहाँ बताइए क्या बचेगा, दो, तो बारह में से छह गया, छह आ गया, ये कट जाएगा, तिरसठ हो गया। अब तिरसठ के बाद आप लोग देखिएगा जी, उसके बाद देखिएगा यहाँ पे एक आ गया, ठीक है ना, एक उतर गया। अब 123 से भाग देंगे, पांच बार में जाएगा क्या? पांच बार में लगता है जाएगा। बताइए पांच तीन पंद्रह, पांच दूना दस, एक ग्यारह, अब पांच एकम पांच, पांच एक कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। अब आप लोग देखेंगे इसके आगे क्या करेंगे, ग्यारह में से पांच गया छह, दो बचेगा, दो में से एक गया एक आ जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। लास्ट में उतरेगा बताइए छह उतरेगा। अब एक बार में भाग लगेगा और एक बार में भाग लगेगा तो बताइए क्या आ जाएगा, यहाँ पे 123 आ जाएगा और 123 छह में से तीन गया तीन आ जाएगा, छह में से दो गया कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, तो ये कट जाएगा। तो आप बताइए अगर आपसे बोला जाए कि यहाँ पे क्या ये जो रिमाइंडर आया ये प्लस तिरालीस है कि माइनस तिरालीस है, तो प्लस तिरालीस है, यानी तिरालीस हजार दो सौ सोलह में जब हम 123 से डिवाइड करेंगे ना तो पूरा पूरा नहीं कटेगा, तेईस शेष आ गया, इतना शेष आ गया। शेष का मतलब एक्स्ट्रा है, तो जो ये एक्स्ट्रा है वो घटा देंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि घटाई जाने वाली संख्या बताइए तो आंसर कितना हो जाएगा, तिरालीस। अगर यहां से तिरालीस हम माइनस कर देंगे तो यहाँ रिमाइंडर जीरो बचेगा और जीरो बचेगा तो पूरा पूरा कट जाएगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तिरालीस हो जाएगा। बताइए समझ में आया क्या? आइए और इस क्वेश्चन को देखिए आप सारे लोग, पढ़िए क्या है क्वेश्चन और बनाइए सभी लोग क्या होगा, पढ़िए और बनाइए, तेजी में बनाइए। देखिए कैसे बनाइएगा आप लोग। देखिए नौ से विभाज्य हो तो स्टार के स्थान पे कौन सा अंक आएगा, तो नौ से कटने के लिए पांच चार नौ, नौ का नियम लगाइए, पांच चार नौ, सात दो नौ, बचेगा यहाँ पे तीन, तो यहाँ तीन और यहाँ पे क्या हो जाएगा कि नौ हो जाए तो छह, तो ए स्टार के जगह पे छह हो जाएगा, क्योंकि तीन प्लस छह नौ बनने के लिए ए स्टार के जगह पे छह हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। चलिए आइए इसको देखिए आप लोग, इस क्वेश्चन को देखिए भाई कैसे बनाया जाए। बताइए ग्यारह का नियम अभी आपको पढ़ाए थे, आप दस मिनट पहले वीडियो में जाकर देखिए ग्यारह का नियम पढ़ाए थे कि नहीं, अल्टरनेट वाला। तो बताइए यहाँ पे देखिएगा आप लोग, दो और एक तीन बनता है, यहाँ नौ प्लस वाई बनता है, तो नौ प्लस वाई में से नौ प्लस वाई, नौ प्लस वाई में से दो और एक तीन घटा देते हैं, घटा के देखते हैं तो नौ में से तीन गया छह प्लस वाई, तो ये जो छह प्लस वाई बच गया ये किससे कटना चाहिए, ग्यारह से, और ग्यारह से कटने के लिए वाई का वैल्यू पांच होना चाहिए, तभी तो छह प्लस पांच ग्यारह होगा, तभी तो ग्यारह से कटेगा, तो वाई का वैल्यू पांच हो जाएगा, तो five is the right answer. आइए इसको देखिएगा आप लोग, देखेंगे सारे बच्चे बेहतरीन क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन माफ कीजिएगा आप लोग, यह क्वेश्चन bihar sachivalaya में नहीं पूछा गया है, 2013 में नहीं पूछा गया है, ये सीजीएल का क्वेश्चन है, सीजीएल 2020 का क्वेश्चन ये है। हम सोचे कि एक दो क्वेश्चन थोड़ा हाई लेवल का भी करवा देंगे तब जाके ना मजा आएगा, क्योंकि हाई लेवल का क्वेश्चन भी आपसे बनना चाहिए तो ही तो सिलेक्शन होगा। तो बताइए कैसे बनाएंगे, तो बताओ यार बहत्तर से कब कटेगा, बहत्तर का मतलब क्या होता है, आठ गुणे कितना नौ, यदि कोई संख्या बहत्तर से कटे, ठीक है ना, यदि कोई संख्या बहत्तर से कटे, बहत्तर से कटे तो उसके लिए आठ और नौ से कटना क्या है, जरूरी है। बोलिए जरूरी है कि नहीं है? जरूरी है। तो आठ और नौ से कटना जरूरी है। देखिए यहाँ पे आठ और नौ से कटना क्या है, जरूरी है। कैसे बनाइएगा थोड़ा सोचिए आप लोग, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, सोचिए। तब तक हम थोड़ा पानी पी लें। बनाइए जल्दी बनाइए आप लोग। तो कैसे बनाइएगा, बनाइए जल्दी जल्दी से बनाइए बाबू, कैसे बनाइएगा। चलिए आइए समझते हैं भाई, ठीक है ना। चलिए देखिए, देखिए <clears throat> अगर कोई संख्या बहत्तर से कटे तो उसके लिए आठ और नौ से कटना क्या है, जरूरी है, ठीक है ना। अगर आठ और नौ से कटेगी तभी जाके वो बहत्तर से क्या होगी, कटेगी। ये बात क्लियर है। अब देखिए इसमें आठ का नियम होता है लास्ट का तीन अंक, और नौ का नियम होता है डिजिटल सम, होता है कि नहीं होता है। तब सबसे पहले हम लास्ट का तीन अंक देखते हैं भाई। तो लास्ट का तीन अंक हम यहाँ ले लेते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे ले लिए, मान लीजिए हम पांच, एक्स और छह ले लिए और आठ से अब हम भाग लगा के देखेंगे।
आठ से भाग लगा के देखेंगे। हम सबसे पहले x का वैल्यू यहाँ पे जीरो लेके देखते हैं। सबसे पहले x का वैल्यू जीरो ले लेते हैं, तो जीरो लेंगे तो बताइए पचास हो जाएगा। तो बताइए आठ छह अड़तालीस, पचास में से अड़तालीस निकल गया, पचास में से अड़तालीस निकल गया, दो दो पे छः छब्बीस, आठ तीन का चौबीस नहीं हो जाएगा, तो x का वैल्यू जीरो संभव नहीं है, तो इसको काट दीजिए। अब आप अब बताइए हम x का वैल्यू क्या लेंगे। अब हम x का वैल्यू यहाँ पे वन ले लेते हैं, तो अगर हम यहाँ पे वन ले लेंगे तो बताइए अड़तालीस कट जाएगा, आठ छह अड़तालीस, इक्यावन में से अड़तालीस निकल जाएगा, तीन आ जाएगा, तीन पे आ जाएगा छः छत्तीस, आठ से छत्तीस नहीं कटेगा, तो ये भी संभव नहीं है। वैसे ही x का वैल्यू हम बढ़ा के दो ले लिए मान लीजिए, तो दो लेंगे तो अड़तालीस कटेगा तो चार आएगा, चार पे छः छियालीस नहीं कटेगा। उसके उसके बाद देखिए x का वैल्यू अभी हम कितना लिए थे बताइए, x का वैल्यू तो दो ले लिए थे, तीन ले लेते हैं, तिरपन। तो बताइए आठ से तिरपन, आठ छक अड़तालीस, तिरपन अगर यहाँ तीन ले लेंगे तो आठ छक अड़तालीस बचेगा, बताइए तिरपन में अड़तालीस गया पाँच, पाँच पे छः, आठ सात छप्पन, तो तीन हो जाएगा भाई। तीन के बाद से हम चार भी लेकर ट्राई करते हैं यहाँ पे, तो चार ले लेंगे तो चौवन, तो बताइए चौवन अगर ले लीजिएगा आप लोग, चौवन ले लीजिएगा तो होगा क्या, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? <clears throat> क्योंकि अड़तालीस कटेगा तो बचेगा कितना, छः छः पे छः आएगा, नहीं कटेगा। चौवन के बाद हम पचपन ले लेते, चार ले लेते हैं, पाँच ले लेते हैं, तो पचपन में अड़तालीस के सात पे छः छिहत्तर नहीं कटेगा। पाँच के बाद से हम ले लेते हैं यहाँ पर छः ले लेते हैं, तो छप्पन, आठ सात छप्पन नहीं कटेगा, लास्ट का छः बच जाएगा, छप्पन नहीं हुआ। अब हम संतावन ले लेते हैं, तो बताइए संतावन लेंगे तो आठ सात छप्पन, संतावन में से छप्पन गया एक, एक पे आया छः सोलह, आठ दूना सोलह, तो यानी सात संभव है। एक्स का वैल्यू दो संभव है, तीन और सात दोनों संभव है। अब आठ लेंगे नौ लेंगे तो नहीं होगा, आठ लेंगे तो भाई छप्पन कटेगा, दो पे आएगा छह नहीं होगा, और नौ लेंगे तो छप्पन कटेगा, तीन पे छह आएगा नहीं कटेगा, आठ में छत्तीस से भाग नहीं लगता है, तो ये दो पॉसिबिलिटी है, तीन और सात दो पॉसिबिलिटी है एक्स का मान। अब इसके बाद हम देखते हैं, जाइए भाई देखते हैं, अगर मान लीजिए हम एक्स का मान तीन ले लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे जो नंबर है मेरा, यहाँ जो नंबर है हम लोग का फाइव है, वाई है, फाइव है, एट एट फोर है, एट एट फोर है, एट है, जीरो है, और जीरो के बाद फाइव है, और यहाँ पे एक्स है, और एक्स के बाद छः है। अगर मान लीजिए हम एक्स का यहाँ पे दो वैल्यू है, अगर हम यहाँ से पहला वैल्यू तीन ले लें, यहाँ पे यहाँ पे अगर हम तीन ले लें तो क्या होगा, नौ से कटाना है, आठ का नियम हो गया तब नौ का नियम लगाना है, तो नौ का नियम के लिए बताइए छह तीन नौ हो गया, खत्म। अब बताइए यहाँ पे पांच आ चार नौ हो गया, बोलिए हुआ कि नहीं। अब जोड़िए क्या क्या बच गया है, तो आठ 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 तिरिका चौबीस, चौबीस आ पाँच पाँच दस, चौबीस आ दस चौंतीस, यानी y प्लस चौंतीस। चौंतीस का मतलब होता है बताइए क्या, y प्लस चार आ तीन कितना, सात। तो यहाँ पे नौ से कटने के लिए, अरे नौ से कटने के लिए अंकों का योग नौ आना चाहिए, तो नौ के लिए यहाँ पे हम दो रख लेंगे। तो बताइए दो और सात कितना, नौ। तो जब x बराबर तीन आया तो उसके कोरस्पॉन्डिंग y का वैल्यू तीन का कोरस्पॉन्डिंग दो आ गया, तीन का कोरस्पॉन्डिंग कितना आ गया, दो आ गया। अब हम एक और वैल्यू दिया उसको भी ले लेते हैं भाई, लास्ट वाला वैल्यू आप ले ही लीजिए, ठीक है। पांच वाई पांच आठ आठ चार आठ जीरो पांच एक्स छः हो गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे x का वैल्यू हम सात लेके चलते हैं, तो यहाँ पे x का वैल्यू हम सात लेके चलते हैं। सेकेंड वाला, पहला वाला x इसमें लिए, दूसरा वाला x इसमें हम लेके चलते हैं। देखिए चार पांच नौ खत्म, जोड़िए अब आप, पांच पांच दस, दस आठ अठारह, अच्छा दस और आठ अठारह खत्म, अठारह का मतलब नौ से कट जाएगा, खत्म कर दीजिए, ठीक है। आठ आठ सोलह और सोलह छः, सोलह में छह जोड़िएगा कितना हो जाएगा बताइए, बाईस। तो y प्लस बाईस आ गया। इसको हम और लिख लिख सकते हैं, y प्लस चार लिख सकते हैं। नौ से कटने के लिए नौ आना चाहिए, तो नौ आने के लिए y का वैल्यू क्या होना चाहिए, पांच। नौ आने के लिए y का वैल्यू पांच, तो यहाँ y का वैल्यू कितना हो जाएगा, पांच। तो यहाँ पे y का वैल्यू पांच हो जाएगा। अब आपसे देखिए क्या पूछ रहा है, आप लोग से पूछ रहा है कि रूट एक्स वाई बताइए। तो रूट एक्स वाई का दो वैल्यू, अगर हम मान लीजिए x बराबर तीन लेंगे तो y बराबर इसके कोरस्पॉन्डिंग दो लेंगे, तीन दूना कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। और अगर हम सात ले लेंगे, अगर हम सात लेंगे तो y का वैल्यू पांच लेंगे तो इसके कोरस्पॉन्डिंग कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तो दो वैल्यू है, रूट छह है, रूट पैंतीस है। अगर ऑप्शन को देखा जाए, हमको याद है कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ना मेरे किताब में गलत टाइप हुआ है, और चूंकि मेरे किताब से ही इसको डाला गया था इस क्वेश्चन को, तो हमको याद है कि रूट छह ऑप्शन में दिया गया था। जो एसएससी है ना, ये जो ऑप्शन है इसको रूट छह दिया गया था, ये ऑप्शन रूट छह है तो आपका आंसर रूट छह हो जाएगा, क्योंकि पैंतीस तो है नहीं यहाँ पे, दोनों में से जो रहेगा उसको मारेंगे तो रूट छह मारेंगे। बोलिए समझे कि नहीं समझे आप लोग? तो एकदम अच्छे से देख लीजिएगा इसको। आइए इसको समझते हैं अब आप लोग, सब लोग ध्यान देंगे और बनाएंगे भाई। इस क्वेश्चन को बनाइए, बताइए कि इतना निम्नलिखित में से किससे पूर्णतः विभाजित होगा, बताइए पूर्णतः विभाजित किससे होगा।
पूर्णतः विभाजित किससे होगा? तेजी में कमेंट करिए, बताइए किससे विभाजित होगा। आइए समझते हैं कैसे भाई बनाइएगा लो। सुनिए, तो सबसे पहले यहाँ पांच के पावर तिरपन कॉमन ले लीजिए। पांच के पावर तिरपन एक बचेगा, पांच के पावर तिरपन ले लेंगे, पांच के पावर चौवन है। देखिए यहाँ पांच के पावर चौवन है और पांच के पावर चौवन में से अगर पांच के पावर तिरपन लेंगे तो पांच आ जाएगा। यहाँ पांच के पावर पचपन है, पांच के पावर तिरपन ले लेंगे तो पांच स्क्वायर पच्चीस आ जाएगा। और यहाँ पांच के पावर छप्पन है, पांच के पावर तिरपन ले लेंगे तो पांच के पावर तीन एक सौ पच्चीस आ जाएगा। जोड़िए, तो जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा देखते हैं भाई। तो यहाँ मिला पांच के पावर तिरपन गुणे, जोड़िए तो एक सौ पच्चीस में पच्चीस जोड़ेंगे एक सौ पचास, एक सौ पचास पाँच एक सौ पचपन एक सौ छप्पन आ गया यहाँ पे। ये चीज आ गया आपका भाई, ये चीज आया यहाँ पे, ठीक है ना। अब सुनिए, क्वेश्चन में ये सब ऑप्शन दिया है, थोड़ा इसको हम तोड़ के देखते हैं। इसका फैक्टर अगर हम निकाल के देखते हैं तो तेरह से ये कट जाएगा। देखिए तो तेरह से तेरह एकम तेरह बचेगा यहाँ पे कितना, दो, दो पे आएगा छह छब्बीस, तेरह दूना छब्बीस। तो अच्छा, इसमें अगर आपसे ये पूछा जाए कि पांच के पावर तिरपन में पांच है कि नहीं है, बताइए। पांच के पावर तिरपन में, पांच के पावर तिरपन में पांच है कि नहीं है, तो है, बहुत सारा पांच है भाई, है कि नहीं बताइए। तो अगर आपसे पूछा जाए कि यदि कोई संख्या तेरह से भी कटे और साथ में पांच से भी कटे तो तेरह पाँच पैंसठ से कटेगा कि नहीं। इस संख्या में तेरह भी है और यहाँ पांच भी है। यदि तेरह और पांच दोनों है तो बताइए तेरह और पांच दोनों है तो तेरह से और पांच से कटेगा कि नहीं, कटेगा। तो तेरह से भी कटेगा, पांच से भी कटेगा, यानी पैंसठ से कटेगा, तो पैंसठ तो होगा। इसको देखते हैं ये इसमें क्या क्या है। तो ये तेरह से कटता है कि नहीं, देखिए तो तेरह से, तेरह एकम तेरह, बचेगा छह, बचेगा कितना छह पे पांच, तो तेरह गुणे पांच, नहीं गलत हो रहा है, तेरह एकम तेरह, तेरह एकम तेरह, उन्नीस में से तेरह गया क्या बचेगा बोलिए। तो तेरह एकम तेरह, उन्नीस में से तेरह गया छह, छह पे पांच, तेरह पाँच पैंसठ, तेरह पाँच पैंसठ, यानी तेरह गुणे पंद्रह है। तो आप बताइए एक सौ पंचानवे से कटने के लिए तेरह और पंद्रह का होना जरूरी है। इसमें तेरह है, इसमें तीन है, इसमें तीन भी है, तो यानी तेरह है, तीन है और साथ में क्या है, पांच है। <clears throat> तो देखिए पांच से भी कट जाएगा, तेरह से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, तो एक सौ पंचानवे से भी कटेगा, तो ये भी कट जाएगा, इससे भी कट जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, बोथ। तो बोथ आपका आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है ना। बोथ मारिएगा और आइए इसको देखिए आप लोग।
देखिए सारे बच्चे जो लोग, आप सभी लोग इस क्वेश्चन को बनाइए, आंसर बताइए। निम्न में से, इनमें से कौन सा भिन्न, इनमें से कौन सा भिन्न है जो जो इतना से बड़ा है और इतना से कम है। तो एक बात बताइए, अगर हम भाग लगाएंगे यहाँ पे तो बताइए चार से भाग लगाएंगे तो एक जीरो देंगे तो दशमलव आ जाएगा। चार सात अट्ठाईस, तीस में चार से, अरे हम अगर हम तीन में चार से भाग लगाएंगे तो भाग नहीं लगेगा तो पॉइंट देंगे, जीरो बैठाएंगे, चार सात अट्ठाईस दे देंगे, बताइए क्या आएगा, दो आएगा, दो पे आएगा जीरो, चार पचे बीस हो जाएगा तो बीस आ जाएगा, तो यहाँ बीस हो जाएगा तो पचहत्तर आ जाएगा, ये दशमलव पचहत्तर। अगर हम छह से भाग देंगे नहीं लगेगा तो यहाँ पचास आ जाएगा, दशमलव आ जाएगा, छह आठ अड़तालीस, दो बचेगा, दो पे जीरो बीस, छत्तीस अठारह, फिर छत्तीस अठारह, ऐसे कुछ करके आएगा, ये दशमलव एट थ्री आएगा। इसको देखिए ये दशमलव पाँच जीरो है, अगर इसको भाग लगाएंगे दशमलव सिक्स सिक्स है, इसको भाग लगाएंगे दशमलव एट जीरो है, और इसको भाग लगाएंगे तो दशमलव नाइन जीरो है, नाइन जीरो है। भाग लगाने पे ये सब आएगा। अब आप लोगों से पूछ रहा है क्या चीज, इससे बड़ा और इससे कम, यानी पचहत्तर और तिरासी के बीच में, तो पचहत्तर और तिरासी के बीच में ये तो नहीं है, पचहत्तर तिरासी के बीच में ये भी नहीं है, पचहत्तर और तिरासी के बीच में ये है, अस्सी है, पचहत्तर से बड़ा है, तिरासी से कम है, आइए नहीं है। आप परसेंटेज के आधार पे भी बना लेते, इसको देखते तो समझते कि ये पचहत्तर परसेंट है, अरे इसको देखते तो एक बटा छः होता है सोलह परसेंट, पाँच बटा छः निकालिएगा तो तिरासी परसेंट आता है, ठीक है ना, ये तिरासी परसेंट के आसपास आता है। आप परसेंटेज में ये देखते तो ये पचास परसेंट है, ये छियासठ परसेंट है, ये अस्सी परसेंट है, ये आपका नब्बे परसेंट है। तो आप ही लोग बताइए कि पचहत्तर परसेंट और तिरासी परसेंट के बीच में कौन है, तो अस्सी परसेंट है, तो आप इसको मार सकते थे भाई। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन को देखिए, इसको देखिए, बताइए कैसे बनाया जाएगा इसको। उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योगफल पंद्रह है। देखिए <clears throat> तीन क्रमागत संख्या में बीच वाला एक्स मान लेंगे हम, बीच वाला भाई एक्स मानेंगे, क्रमागत है तो आगे एक्स प्लस वन मान सकते हैं और इसके जस्ट पीछे वाला एक्स माइनस वन मान सकते हैं। अगर तीन क्रमागत संख्या मानना होगा तो ये मान लेंगे हम लोग। अब बताइए क्वेश्चन में दिया है इनका योगफल पंद्रह है, तो इसको इसको जोड़िए, तो जोड़िएगा भाई, अगर इसको जोड़िएगा ना तो माइनस वन प्लस वन कट जाएगा, x x x three x is equal to पंद्रह, एक्स थ्री एक्स बराबर पंद्रह, X बराबर पांच, x का वैल्यू पांच आ गया, x बराबर बताइए पांच आ गया, तो ये तो पांच है, ये पांच में एक ज्यादा छह है, ये पांच में कम चार है, गुणा करना इन तीनों को, तो गुणा करेंगे तो छह गुणे पांच गुणे कितना चार, छह पाँच तीस, तीस गुणे चार, तीस गुणे चार का मतलब एक सौ बीस, तो एक सौ बीस आंसर, ये आंसर हो जाएगा। एक तो एक तरीका ये है भाई। देखिए दूसरा तरीका ये हो सकता है ना कि आप पहले एवरेज निकाल दीजिए, एवरेज, और एवरेज बराबर आप जानते हैं कि सम बटा नंबर्स होता है। अगर हम आपसे बोले कि एवरेज निकालिए तो एवरेज कैसे निकालिएगा, सम बटा नंबर करिएगा। अब बताइए पंद्रह यहाँ पे सम है भाई, तो पंद्रह में सम है तीन संख्याओं का, तो तीन से भाग दीजिएगा तो पांच आ जाएगा और ये पांच हो जाएगा। देखिए एवरेज का मतलब क्या होता है, एवरेज का मतलब होता है बीच में। जैसे अगर हम आपसे बोले, अगर हम आपसे बोले कि दो का, तीन का और चार का एवरेज क्या होगा, तो एवरेज का मतलब बीच में होगा। तो अगर तीन संख्याओं का योग पंद्रह दिया है तो पंद्रह बटा तीन करेंगे तो पांच एवरेज आ जाएगा, तो बीच वाला संख्या पांच निकल गया। अब बीच वाला पांच निकल गया तो इसके आगे छह है और इसके जस्ट पहले चार है, तो तीन क्रमागत संख्या यही हो जाएगा। छह पांच तीस, तीस चौका एक सौ बीस मार देंगे आंसर। बात क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा बताइए। तो ऐसे करके इसको बनाइएगा, आपका आंसर आ जाएगा। आइए इसको देखते हैं क्या है भाई। तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है और हमको लगता है आप सभी लोग बना भी लीजिएगा। बताइए आपसे बनेगा क्या? तो भाई जीरो से जीरो कटेगा, पांच से कटेगा पच्चीस बार में, पचहत्तर सौ में अगर पच्चीस जोड़ेंगे तो पचहत्तर सौ पच्चीस बी आंसर हो जाएगा शायद। क्या क्या लग रहा है बी होगा कि नहीं होगा? इसको देखिए आप, एक संख्या जिसके सात गुणा, एक संख्या जिसके सात गुणा संख्या से, एक संख्या एक से मान लीजिए, एक संख्या जिसके सात गुना, सात गुना से पंद्रह घटाने पर, पंद्रह घटाने पर उस संख्या के दुगुना, उस संख्या एक्स का दुगुना से दस अधिक प्राप्त होता है, दस अधिक प्राप्त होता है। तो ये हो गया इक्वेशन, और इक्वेशन हो गया तो बताइए सात एक्स में से पांच एक्स गया, सेवन एक्स में से टू एक्स जाएगा तो पांच एक्स आएगा, और माइनस पंद्रह जाएगा तो पंद्रह दस पच्चीस हो जाएगा, एक्स का वैल्यू पांच आ जाएगा, तो एक्स का वैल्यू पांच आ जाएगा। इसके बाद ये देखिएगा ये वाला, इसमें देखना है, समझिए अब आप लोग कैसे इसको बनाइएगा भाई। बताइए इकसठ नंबर क्वेश्चन चल रहा है, तो इकसठ नंबर क्वेश्चन कैसे बनाया जाएगा बताइए।
इकसठ नंबर कैसे बनाइएगा? बोल बोल रहा है कि लघुत्तम अंक कौन है, लघुत्तम। ऐसे तो दिख रहा है आंसर। देखिए इसको बनाने का ना बहुत सारा मेथड है। अगर सबसे आप लोगों के लिए आसान की हम बात करें तो हम तीन कंसेप्ट हम बताते हैं फाउंडेशन बैच में, वो तीनों कंसेप्ट आपको हम बता देंगे ना तो कोई भी फ्रैक्शन में कौन छोटा होगा कौन बड़ा होगा पहचान लीजिएगा। फिलहाल तो फिलहाल तो यहाँ पे अंतर सात का है भाई, यहाँ पे अंतर एक है, यहाँ पे अंतर एक है, यहाँ पे अंतर एक है, तो सबसे बड़ा ये है, इसका अंश हर से बड़ा है तो ये बड़ा है, इसके तुलना में ये छोटा है भाई, मतलब इसके तुलना में आठ ज्यादा से भाग देंगे तो ये एक से कम है, ये वाला एक से कम है, एक से कम है। आइए देख रहे हैं तीन में बहुत कम है, इसमें हम दस से भाग देंगे तो बहुत ज्यादा से भाग दे रहे हैं, तीन के तुलना में बहुत ज्यादा से भाग दे रहे हैं, तो यही ना सबसे छोटा लग रहा है। तीन बटा दस होगा कि नहीं होगा बताइए, तीन बटा दस होगा कि नहीं होगा? तो दिख रहा है, तो भाई दिख रहा है तो फिर टेंशन किस बात का लेना है। बाकी कुछ कंसेप्ट हम बताएंगे उसको देखिए आप लोग, ठीक है ना, कैसे बनाया जा सकता है इस क्वेश्चन को। देखिए आपको कुछ हम नियम बताते हैं उसको याद रखना है। यदि मान लीजिए संख्या चार बटा पांच है, पांच बटा छह है, छह बटा सात है और सात बटा आठ है, अगर आपसे बोला जाए डिफरेंस निकालने का, अगर आपसे बोला जाए कि अंश एवं हर, अंश एवं हर का डिफरेंस बताइए, अंश और हर का डिफरेंस यहाँ पे सेम हो अगर, ठीक है ना, सेम हो, तो यहाँ पे देखिए ना, यहाँ डिफरेंस एक है, यहाँ डिफरेंस एक है, यहाँ डिफरेंस एक है, यहाँ भी डिफरेंस एक है। तो जब कभी भी अंश हर का डिफरेंस सेम हो और हर जो है ना अंश से बड़ा हो, जब कभी भी हर अंश से क्या हो, बड़ा हो, हर माने नीचे वाला ऊपर वाला से बड़ा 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 बड़ा, ऐसा जब कभी भी हो, ठीक है ना, तो जिसका अंश ज्यादा होगा वो ज्यादा होगा। तो इससे ज्यादा ये है तो ये बड़ा है, ठीक है ना भाई, ये वाला बड़ा है, इससे बड़ा ये है, इससे बड़ा ये है, इससे अंश इसका बड़ा, इसका अंश इससे बड़ा, और इसका अंश इससे बड़ा, तो सबसे बड़ा ये होगा। तो ये चीज एक कंसेप्ट दिमाग में रखिएगा। दूसरा चीज ये दिमाग में रखिएगा आप लोग, दूसरा चीज ये दिमाग में रखिएगा भाई, ठीक है ना। देखिए जैसे मान लीजिए चार बटा पांच है और यहाँ पांच बटा छह है, तो एक क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड से क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम बड़ा छोटा चेक कर सकते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई से। जैसे मान लीजिए यहाँ पे छह चौका चौबीस आ गया और यहाँ पांच पचे पच्चीस आ गया, तो पच्चीस बड़ा है चौबीस से, तो ये क्या होगा, बड़ा होगा, यानी सेकंड वाला बड़ा होगा और फर्स्ट वाला छोटा हो जाएगा। बात आ रहा समझ में कि नहीं समझे? एक ये तरीका है। तीसरा एक तरीका है परसेंटेज मेथड। परसेंटेज मेथड से, तो जैसे मान लीजिए चार बटा पांच है और यहाँ पांच बटा छह है, तो एक अनुमान लगाइए परसेंटेज के हिसाब से, तो एक बटा पांच होता है बीस परसेंट, चार बटा पांच अस्सी परसेंट है, ये बता एक बटा छह सोलह परसेंट, तो सोलह पाँच अस्सी तीन तिरासी परसेंट के आसपास होगा, तो ये क्या होगा, बड़ा हो जाएगा, ठीक है ना। तो परसेंटेज से भी हम बना सकते हैं। दूसरा कभी कभी क्या होगा, देखिए यहाँ पे जैसा हम यहाँ पे दो बटा तीन लिखे और यहाँ पे मान लीजिए कि हम आपको दे दिए पांच बटा सात दे दिए, तो एक तो तरीका है कि भाई सात दूना चौदह, ये चौदह है, अब पांच तीन पंद्रह, ये पंद्रह है, तो ये वाला बड़ा है, सेकंड वाला बड़ा है। और एक और तरीका आप ये भी कर सकते हैं कि यहाँ का गैप एक है, यहाँ का गैप दो है, तो हम पहला वाला नियम लगा दें, भाई डिफरेंस अंश और हर का डिफरेंस को सेम बना लें। तो सेम बनाने के लिए क्या करिएगा बताइए? तो भाई इसको इसको सेम बनाने के लिए इसमें दो से गुणा, तो दो से गुणा कर दीजिए, तो इसको हम लिख सकते हैं चार बटा छह। अब इसमें भी दो का गैप है और इसमें भी दो का गैप है, तो भाई गैप को बराबर बना दिए, यहां भी दो का गैप, यहां भी दो का गैप। आज जब कभी भी गैप सेम हो, जब कभी भी गैप सेम हो तो इसके अंश के तुलना में इसका अंश बड़ा है, तो सेकंड वाला बड़ा है और फर्स्ट वाला क्या है, छोटा है। तो ये सारा नियम दिमाग में रखिएगा, उसके बाद बनाइएगा जी। देखिए अब इसको, तो ये चीज क्लियर समझ में आ रहा था कि ये <clears throat> इन दोनों में अच्छा सबसे लघुत्तम चुनना है, ठीक है। तो सबसे लघुत्तम के लिए क्या किया जाए बताइए? सबके सबसे लघुत्तम के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई लेते हैं, आज जो बड़ा मिलेगा उसको छांट देंगे। अरे सबसे लघुत्तम निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और जो बड़ा मिलेगा उसको छांट देंगे। छोटा चूंकि चाहिए, छोटा को ले लेंगे। तो इसको देखिए ना, आठ छह अड़तालीस और यहाँ पे पांच सात पैंतीस, ये बड़ा है तो इसको हटा दीजिए। अब इस दोनों का तुलना करिए, आठ गुणे ग्यारह अट्ठासी हुआ, अब बारह साते बारह साते चौरासी हुआ, तो ये बड़ा है तो इसको हटा दीजिए। अब इसका तुलना इससे करिए अब आप, तो सात बटा आठ अभी बचा हुआ है, सबसे लोएस्ट पर भी ये चल रहा है, और इसका तुलना तीन बटा दस से हम कर देते हैं, इससे इससे करते हैं। अब बताइए दस साते कितना सत्तर, आठ तरीका कितना चौबीस, तो क्या है ये चौबीस छोटा है, तो सबसे छोटा में कौन आ गया, ये आ गया, तो आपका आंसर ये हो जाएगा। ऐसे भी आप कर सकते हैं।
इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं बताइए। परसेंटेज नियम लगा लीजिए, परसेंटेज एक बटा पांच होता है बीस परसेंट, छह बटा पांच एक सौ बीस परसेंट, ये सबसे बड़ा है। एक बटा आठ होता है साढ़े बारह, सात बटा आठ करिएगा साढ़े सतासी परसेंट। आप इसको देखिए, एक बटा ग्यारह, इसको हम लिख सकते हैं एक माइनस एक बटा बारह, ग्यारह बटा बारह को लिख सकते हैं एक माइनस एक बटा ग्यारह, बारह कम बारह, बारह में से गया ग्यारह बटा बारह, ये सौ परसेंट है, ये आठ परसेंट है, सौ में से आठ गया, लगभग हम इसको लिख सकते हैं बानवे परसेंट, लगभग ये बानवे परसेंट है। और इसको लिखेंगे तो ये लगभग तीस परसेंट है, एक बटा दस दस परसेंट, तीन बटा दस तीस परसेंट। अब आप ही लोग बताइए इसमें सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा क्लियरली ये है, बोलिए है कि नहीं है, तो ये है। तो बहुत सारा नियम है जो ये हम जो हम ये नियम बताए हैं ना, ये नियम दिमाग में रखिएगा, एकदम आपका क्वेश्चन बनेगा, इसी में से फंसेगा और कहीं से नहीं आएगा भाई। इसको देखिए, देखेंगे सारे लोग और पढ़ेंगे और बताइएगा भाई। देखिए यहाँ पे एक का गैप है, यहाँ पे एक का गैप है, यहाँ भी एक का गैप है, यहाँ भी एक का गैप है। हर हमेशा अंश से क्या है, बड़ा है, हर जो है अंश से बड़ा है, नीचे वाला हर ऊपर वाला से ये बड़ा, इससे ये बड़ा, इससे ये बड़ा, इससे ये बड़ा। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सबसे बड़ी भिन्न। तो हम क्या आपको नियम बताए यहाँ पे, थोड़ा देख तो लीजिए। हम बताए कि अगर अंश और हर का गैप सेम हो, अंश और हर का गैप क्या हो, सेम हो, तो जिसमें हर बड़ा होगा, जिसमें हर बड़ा होगा, हर बड़ा होगा, आ, हाँ सॉरी, हम ये आपको बताए कि अगर अंश और हर का गैप सेम हो आ हर अगर अंश से बड़ा होगा, तो हम क्या बताए, ऐसा जब कभी भी होगा तो जहां पे अंश बड़ा होगा वो बड़ा होगा, अंश बड़ा होगा तो बड़ा होगा। अब आइए इसको देखिए आप, तो यहाँ पे देखिए गैप सेम है आ हर जो है अंश से बड़ा है, तो जिसका जिसका अंश, इसका अंश सबसे बड़ा है भाई, इससे बड़ा है, इससे भी बड़ा इसका, तो यही सबसे बड़ा होगा, तो आंसर हो जाएगा सात बटा आठ हो जाएगा। बताइए आंसर कितना हो जाएगा, सात बटा आठ। अच्छा इसमें सबसे छोटा कौन होगा, आप ही लोग बताइए, सबसे छोटा। तो सबसे छोटा अगर पूछा जाए तो ये हो जाएगा सबसे छोटा, ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा सबसे छोटा, होगा कि नहीं होगा बताइए, तो ये हो जाएगा सबसे छोटा। अच्छा अगर आपको इसमें ये पूछे कि बढ़ते हुए क्रम में सजाइए, तो इसको एबीसीडी नाम रख दें, आप बोले कि बढ़ते हुए क्रम में सजाइए, तो सबसे छोटा डी नंबर, डी से बड़ा हो जाएगा, इससे बड़ा लगता है तीन से बड़ा पांच है तो बी नंबर, आप बी से बड़ा पांच से बड़ा छह है तो ए नंबर, आ ए से बड़ा छह से बड़ा सात है तो सी नंबर, तो ये हो जाएगा, ये असेंडिंग ऑर्डर हो जाएगा भाई।
आपसे अगर पूछ देगा स्टैंडिंग ऑर्डर तो ये स्टैंडिंग ऑर्डर में ऐसे सजा लेंगे। स्टैंडिंग पूछे, बढ़ते हुए क्रम में पूछे, घटते हुए क्रम में असेंडिंग डिसेंडिंग आरोही अवरोही कुछ भी पूछेगा तो आप बना लीजिएगा। आइए इसको देखिएगा आप लोग, इस क्वेश्चन को देखिए भाई, सोचिए कैसे बनाएंगे। थोड़ा सा हम पानी वानी पी लेते हैं, ठीक है ना। तो चलिए इसको देखिए, ये वाले क्वेश्चन को देखेंगे आप लोग। देखिए इसको बनाने का तरीका क्या होता है, हम दो तरीका आपको बताएंगे, एक बार डिटेल में एक बार शॉर्ट में। तो देखिए दो को हम लिख सकते हैं एक बटा दो, इसको लिख सकते हैं चार के पावर एक बटा तीन, और इसको लिख सकते हैं चार के लास्ट वाले को लिख सकते हैं छह के पावर एक बटा चार लिख सकते हैं, ठीक है ना। अब एक बात समझिए, यहाँ बटा में अलग अलग है, तो सबसे पहले डिटेल में बटा में सेम बनाया जाता है। बटा में क्या बनाते हैं, सेम बनाते हैं। तो सेम बनाने के लिए दो तीन चार को दो तीन चार का एलसीएम बताइए कितना होता है, तो बारह होता है। तो बारह के बराबर बनाने के लिए छह से गुणा तो ऊपर भी छह, यहाँ नीचे चार तो ऊपर भी चार से गुणा, और नीचे अगर इसमें हम इसमें अगर नीचे हम तीन से गुणा करेंगे तो ऊपर तीन से गुणा करेंगे। तो बताइएगा अब आप यहाँ पे, तो देखिए दो के पावर दो के पावर छह हम लिख लेते हैं और एक बटा बारह लिख लेते हैं। ये बताइए चार के पावर चार लिख लेते हैं और एक बटा बारह लिख लेते हैं, और उसके बाद बताइए छह के पावर तीन लिख लेते हैं और उसके एक बटा बारह लिख लेते हैं। बोलिए ऐसा लिख सकते हैं। उसके बाद देखिएगा आप, तो दो के पावर छह होता है चौसठ के पावर एक बटा बारह, चार के पावर चार दो सौ छप्पन के पावर होता है एक बटा बारह, और यहाँ बताइए छः एक का क्यूब दो सौ सोलह हो गया, तो दो सौ सोलह के पावर एक बटा बारह हो गया। अब देखिए आप लोग यहाँ पर, तो भाई एकदम अच्छे से एकदम देखिए यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चन एक आ जाता है कभी कभी। तो आप बताइए सबसे आपको आरोही क्रम में सजाना है, आरोही का मतलब स्टैंडिंग ऑर्डर होता है, बढ़ते हुए क्रम में, तो सबसे छोटा वाला, तो सबसे छोटा एक नंबर है, तो एक नंबर है, दो वाला तो सबसे छोटा ये है, तो ये वाला ये वाला ऑप्शन में होगा, ये दोनों नहीं होगा आपका।
तो ये दोनों तो हटा दीजिएगा, ये बात क्लियर है कि नहीं बताइए। उसके बाद देखिए आप लोग, दो नंबर में आपका 216 आएगा, सबसे लास्ट वाला, लास्ट वाला आएगा, लास्ट वाला ये दो नंबर में आएगा। तो भाई ये आपका दो नंबर में है, यहाँ ये नहीं है, तो खत्म, आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो ऐसे करके आंसर निकालेंगे, बाकी जल्दी करना होगा तो कैसे करेंगे देखिए फाइनल एक बार और देखिए आप लोग, सुनिए, आप यहीं पे कर लीजिएगा। यहाँ पे दो है, यहाँ पे ऑलरेडी दो है, हमको छह बनाना है, हमको बारह बनाना है। देखेंगे यहाँ पे हम थोड़ा फ्रेश लिख देते हैं। तो यहाँ पे आपका है स्क्वायर रूट दो, यहाँ पे आपका है क्यूबिक रूट चार, और यहाँ पे आ जाइएगा, यहाँ पे आप आ जाइएगा तो फोर्थ रूट छह हो गया। अब एक बात को समझिए यहाँ पे भाई, तो यहाँ पे हम लोगों को ये तीनों, ये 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 तीनों को सेम बनाना है भाई, चार है, तीन है, दो है, तो यहाँ पे दो है, तो इसमें हम छह से गुणा करेंगे तो बारह, इसमें हम चार से गुणा करेंगे बारह, और इसमें तीन से गुणा, इधर तीन का मतलब ऊपर तीन देना है, और इधर चार का मतलब यहाँ चार देना है, इधर छह का मतलब यहाँ छह देना है। दो दो के पावर छह माने कितना होता है चौसठ, चार के पावर छह का मतलब दो सौ छप्पन, और आप बताइए छह का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह। तो सबसे छोटा ये है, दो नंबर में ये है और तीन नंबर में ये है, तो सबसे पहले ये आ जाएगा दो वाला, ये दो नंबर में आ जाएगा छह वाला, तो छह वाला, तो आपका आंसर ये हो जाएगा। तो समझ गए होंगे आप लोग। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं भाई, ठीक है ना, इसको समझिए क्या है। देखिए अभी कुछ देर पहले हम आपको फ्रैक्शन में समझाए थे कि फ्रैक्शन में छोटा बड़ा कैसे चेक करते हैं, उसमें एक परसेंटेज वाला नियम भी होता था। तो एक बताइए, एक बात बताइए, यहाँ चार बटा पांच का मतलब एक बटा पांच बीस परसेंट, तो क्या ये अस्सी परसेंट है कि नहीं है? एक बटा सात चौदह, तो चौदह का आठ चौदह छक चौरासी, तो ये लगभग पचासी परसेंट के रेंज में आएगा। एक बटा नौ ग्यारह होता है तो ये बाईस परसेंट आ जाएगा। नौ बटा ग्यारह, एक बटा ग्यारह होता है, एक बटा ग्यारह होता है आपका नौ परसेंट, तो ये हो जाएगा आपका इक्यासी परसेंट, ये आपका इक्यासी परसेंट हो जाएगा। और नौ बटा ग्यारह है तो, और ये हो जाएगा साढ़े सैंतीस परसेंट हो जाएगा। अब आप सब लोग देख लीजिए, यहाँ पे आपसे बोल रहा है क्या चीज, क्वेश्चन लिख रहा है कि अवरोही क्रम में सजाना है, अवरोही घटते हुए क्रम में, तो सबसे छोटा, सबसे छोटा नौ बटा ग्यारह है भाई, नौ बटा ग्यारह सबसे छोटा है, इससे बड़ा अवरोही, एक मिनट, अवरोही माने घटते हुए, अरे अवरोही का मतलब घटते हुए, तो घटते हुए का मतलब सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा ऐसे करना है। तो पहले सबसे छोटा, सबसे बड़ा से छोटा के तरफ ऐसे, तो सबसे बड़ा बताइए कौन है, पचासी, यानी छह बटा सात है। उसके बाद से ये सबसे बड़ा है, इससे दो नंबर में इक्यासी वाला है, यानी नौ बटा ग्यारह है, इक्यासी के बाद से अस्सी है, चार बटा पांच है, तो ये हो गया, ये हो गया, ये। उसके बाद इस दोनों में देखिएगा तो तीन बटा आठ है, तीन बटा आठ है। और सबसे छोटा, सबसे छोटा आपका बाईस है, बाईस का मतलब दो बटा नौ है, तो दो बटा नौ है। ये ऑर्डर हुआ। अब इसमें बोल रहा है क्या चीज, चौथा कौन होगा चौथे नंबर पे, तो पहला दूसरा तीसरा चौथा, तीन बटा आठ, तो आपका आंसर तीन बटा आठ हो जाएगा। ठीक है, आइए इसको देखिए। तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, कैसे इसको बनाइएगा बताइए आप लोग कैसे। तो यहाँ पे भाई माइनस माइनस कट जाएगा, दो से जाएगा पच्चीस बार में, बी इक्वल टू ट्वेंटी फाइव हो गया। यहाँ बताइए ए बराबर माइनस पांच स्क्वायर पच्चीस हो गया। अब बताइए दोनों बराबर है तो ए बराबर बी, इसको देख लीजिए आप। इस क्वेश्चन में देखिए क्या लिख रहा है, आसान क्वेश्चन है। एक अंक माने एक्स, उसके तीन बटा पांच माने तीन बटा पांच, बताइए कितना हो जाएगा पचास के मध्य पचास का फर्क है, फर्क माने अंतर है, ठीक है ना। अब सॉल्व करिएगा आंसर आएगा। इसको देखिए आप लोग, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, इसका वर्गमूल निकालना है जी, आपसे इसका वर्गमूल पूछ रहा है, तो इसका वर्गमूल पूछ रहा है, कैसे वर्गमूल निकालना है, छियालीस सौ चौबीस का वर्गमूल कैसे निकालना। देखिए हम वर्गमूल निकालने के लिए आपको इतना सारा चीज बताए हैं ना, वो सारा चीज हम फिर रिपीट करते हैं। एक्चुअली वीडियो में साउंड, रिकॉर्डिंग के टाइम वीडियो में साउंड चला गया था तो फिर से रिकॉर्ड करना पड़ रहा है, नहीं तो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए थे। फिर एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हैं, आप टेंशन एकदम नहीं लीजिए। देखिए जैसे मान लीजिए कि अगर आपको चौदह सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालना है तो कैसे वर्गमूल निकालते हैं ये समझिए। सबसे पहले सबसे पहले ना आप ये सोचिए कि किसका स्क्वायर चार है, तो दो का स्क्वायर चार है और आठ स्क्वायर चौसठ का चार है। भाई दो का स्क्वायर चार है, आठ स्क्वायर चौसठ का चार है। वर्गमूल निकालने के समय दो अंक हटा दीजिएगा। चौदह देखिए, चौदह के करीब में परफेक्ट स्क्वायर छोटा में नौ है, नौ का वर्गमूल यहाँ तीन लिख दीजिएगा, दोनों में तीन आ जाएगा। अब ये जो तीन आया है ये वाला, इसमें एक बढ़ाकर गुणा करके देखिए कितना आ रहा है, तो बारह। अच्छा बारह के बताइए, बारह के ये क्या है, बारह के अगर बराबर होगा, अगर बराबर हो या बड़ा हो, कभी भी अगर बराबर होगा या बड़ा होगा, अगर बराबर या बड़ा होगा तो उस केस में ना बड़ा वाला उत्तर होगा। अगर बराबर या बड़ा होगा तो बड़ा वाला उत्तर होगा, दिमाग में रखना है बड़ा वाला, तो बड़ा वाला उत्तर होगा यानी अड़तीस मारेंगे। बात आया समझ में?
जैसे एक और एग्जांपल ले, मान लीजिए हम अड़तीस सौ चौवालीस ले लेते हैं, इसका वर्गमूल निकालते हैं, तो देखिए क्या करेंगे हम लोग। तो बताइए यहाँ पे बताइए दो, दो का स्क्वायर चार, आठ स्क्वायर चौसठ का चार, दो अंक हटाइए। अब बताइए अड़तीस के करीब छत्तीस, छत्तीस का वर्गमूल निकालिए छः छः तो बासठ। अब बताइए छह का गुणा किससे करेंगे, एक बढ़ा के सात से, तो भाई छह का गुणा, छह का गुणा बढ़ा के सात से करिए, छह सात बयालीस हुआ, और ये बयालीस अगर हुआ तो बयालीस के कंपेरिजन में यहाँ कम है, अगर कम है तो कम वाला उतर, कम वाला, अगर कम है तो कम वाला, इन दोनों में कम ये है तो ये हो जाएगा आपका, ठीक है। एक और एग्जांपल समझिए, जैसे मान लीजिए बारह सौ पच्चीस है यहाँ पे, तो बताइए पांच, पांच का स्क्वायर ही पच्चीस बनेगा, दो अंक हटाइए बारह का, तो बारह के करीब कितना होगा बोलिए, तो बारह के करीब नौ होगा, नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और तीन गुणे चार करेंगे तो क्या मिलेगा, बारह। तो हम यहाँ पे क्या लिखे हैं कि या तो बारह के बराबर या बड़ा हो, बारह के बराबर या बड़ा हो तो बड़ा वाला, तो यहाँ तो एक ही ऑप्शन है तो एक ही लिखेंगे। अब एक और बताइए आप वर्गमूल, जैसे मान लीजिए छब्बीस सौ एक का वर्गमूल निकालना, निकाल दीजिएगा, बताइए कैसे निकालिएगा आप लोग, तो बताना है यहाँ पे। देखिए एक का स्क्वायर एक, नौ का स्क्वायर इक्यासी का एक, दो अंक हटाइए, छब्बीस के करीब पच्चीस होगा, पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा, पांच होगा। अब बताइए पांच आया है तो छह से गुणा, पांच छह का तीस, पांच छह का तीस, तीस से ये छोटा है तो छोटा वाला इक्यावन मारेंगे। तो इस तरीका से वर्गमूल निकालना है। अब इसका वर्गमूल देखिए, बताइए कैसे, तो चार है तो बताइए दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार होगा, या आठ का स्क्वायर चौसठ का चार होगा, दो अंक हटाइए, छियालीस के करीब छत्तीस, छत्तीस का वर्गमूल बोलिए छः छः। अब बताइएगा यहाँ पे छः आया है तो छः का गुणा सात से करेंगे कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। अच्छा बयालीस के कंपैरिजन में ये छियालीस है, ये बड़ा है, तो अगर बड़ा है तो बड़ा वाला उत्तर तो अड़सठ मारेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अड़सठ हो जाएगा। क्या ये समझ आ गया आपको, बोलिए आया कि नहीं आया? और अगर ये समझ में आ गया है ना तो एक बात और समझना है सब लोगों को, ध्यान देना है सबको भाई। यहाँ पे अगर मान लीजिए कि देखिए दो तरह का वर्गमूल पूछेगा, एक परफेक्ट स्क्वायर वाला वर्गमूल पूछेगा। आप परफेक्ट स्क्वायर कैसे पता चलेगा, देखिए यहाँ पे अगर मान लीजिए वर्गमूल का ये वाला जो वर्गमूल है, इस वर्गमूल का ऑप्शन में इंटीजर दिया है, अगर ऑप्शन में इंटीजर दिया है तो ये परफेक्ट स्क्वायर है, तो ये वाला नियम लगाएंगे। आ कभी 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 मान लीजिए कि इम्परफेक्ट दे देगा, जैसे सत्रह, तो इसको बनाने का बहुत आसान तरीका आपको बता देते हैं। देखिए सोलह प्लस एक कर दीजिएगा, सोलह का वर्गमूल चार, और यहाँ एक है, चार का दुगुना, सोलह का वर्गमूल चार, एक ले लेंगे और इस चार का दुगुना आठ से भाग दे देंगे, भाग दे देंगे तो बताइए चार आठ से भाग देंगे तो भाग नहीं लगेगा, दशमलव दस, आठ एकम आठ, दस में से आठ गया दो, दो पे जीरो बीस, आठ दूना सोलह, बीस में सोलह गया चार, चार पे जीरो आठ पैंतालीस, यानी हो जाएगा फोर पॉइंट वन टू फाइव। अरे जो परसेंटेज में एक बटा आठ बराबर साढ़े बारह परसेंट याद किए हैं वो किस दिन काम आएगा, वो भी तो हो सकता है परसेंट हटा देंगे तो साढ़े बारह में बटा में सौ आएगा तो भी हम तो लिख सकते हैं वन पॉइंट टू फाइव। तो ये चीज यहां से भी लिख सकते हैं। एक बार मूल और बताइए आप लोग, सारे लोग एक बार मूल और बताओ यार, बताइए, बता सकते हैं। 26 का वर्गमूल बताइए क्या क्या होगा, बताइए कैसे निकालिएगा। तो बताइए 26 का लिखेंगे 25 प्लस एक। मान लीजिए कि आप गए, जो एसएससी पूछा केवल वो देख कर गए, आप कुछ अलग कहीं आ जाएगा तो क्या कीजिएगा, अरे परफेक्ट पूछा वो पढ़ के गए, आ हो सकता है कि कहीं इस बार इम्परफेक्ट वाला पूछ देगा, तो हर चीज के लिए प्रिपेयर होके जाइएगा तो बेस्ट होगा मेरे हिसाब से, ठीक है ना। तो बताइए यहाँ पे पांच, आ यहाँ पे एक, आ हम बताए कि पांच का दुगुना दस, आ एक बटा दस क्या होता है पॉइंट वन, तो पांच दशमलव एक हो जाएगा। आप लोग को तिरसठ का निकालना मान लीजिए, तो तिरसठ को क्या लिखेंगे चौसठ माइनस वन, चौसठ का वर्गमूल आठ, आ एक में आठ का दुगुना सोलह से भाग भाग दे दिए, आठ माइनस एक बटा सोलह करेंगे जीरो पॉइंट जीरो सिक्स हो जाएगा, घटाएंगे तो सात दशमलव नौ चार हो जाएगा, तो ये आंसर हो जाएगा। क्या बोलिए क्लियर है क्या? अब इसके अलावा <clears throat> कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा भाई, अच्छा अगर हम आपसे पूछें, ध्यान दीजिएगा, अगर हम आपसे पूछे कि उनचास का वर्गमूल बताइए तो सात, अच्छा अगर हम बोले कि दशमलव उनचास का वर्गमूल बताइए तो दशमलव सात, अच्छा अगर हम बोले कि इक्यासी का वर्गमूल बताइए तो नौ, अगर हम बोले कि दशमलव इक्यासी का वर्गमूल बताइए तो दशमलव नौ। अगर हम मान लीजिए कि ऐसा पूछ दे कहीं, आपसे कहीं पूछ देगा कि दशमलव आठ का वर्गमूल बताइए, तो आप ये समझिएगा कि आठ का मतलब अस्सी होता है, अरे आठ का मतलब क्या होता है अस्सी होता है, और अस्सी होता है तो ये इक्यासी से थोड़ा कम है, इक्यासी होता तो पॉइंट नाइन आता, पॉइंट नाइन से थोड़ा कम तो क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट आठ नौ के रेंज में कुछ इस टाइप का होगा। कभी कभी आपसे पूछ देगा जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव का मतलब हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ये उनचास से उनचास से थोड़ा ज्यादा है, उनचास होता, मान लीजिए उनचास होता तो दशमलव सात होता, और थोड़ा ज्यादा है तो उनचास कुछ इस टाइप का आ जाएगा, सात से थोड़ा ज्यादा टाइप का आ जाएगा। तो ये गेस करना है, गेस हो भी जाएगा, ये सब हम बता चुके हैं, ठीक है ना। अब देखिए आप लोग, अब इसका देखना है, यहाँ पे देखेंगे सब लोग, देखिए इसको कैसे निकालेंगे भाई, 103 का स्क्वायर निकालना है तो बताइए तीन का स्क्वायर नौ, देखिए हमेशा दो अंक लिखना है, तीन का स्क्वायर जीरो नौ और तीन दूना छः एक सौ छः हो जाएगा। अगर हम बोले कि 104 का स्क्वायर बताइए तो चार का स्क्वायर पहले कर दीजिए सोलह और चार दूना आठ एक सौ आठ लिख दीजिएगा। एक सौ पांच का स्क्वायर बताइए तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, पांच दूना दस एक सौ दस। अच्छा अगर अगर हम बोले कि 106 का स्क्वायर बताइए तो छः का स्क्वायर कितना छत्तीस, छः दूना बारह एक सौ बारह हो जाएगा। एक सौ सात का स्क्वायर बताइए तो सात का स्क्वायर उनचास, सात दूना चौदह एक सौ चौदह हो जाएगा। आप लोग 108 का स्क्वायर बताइएगा, साथ में 109 का स्क्वायर कमेंट करके बताइएगा। और इसका बताइए तीन स्क्वायर कितना जीरो छः, तीन दूना कितना छः, तीन स्क्वायर नौ और तीन दूना छः तो जीरो, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, अब आइए इसको देखते हैं। अब बताइए दो अंकों का स्क्वायर, मान लीजिए कहीं दो अंकों का स्क्वायर कहीं आपसे पूछते हैं, दो अंकों का स्क्वायर, तो दो अंकों का स्क्वायर हम लोग कैसे निकालेंगे बताइएगा, फटाफट बताइए भाई, दो अंकों का स्क्वायर कैसे निकाला जाए। तो इसके लिए देखिए करना क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर आप सब लोग जानते हैं, ये होता है A square two A B B square. हमको इधर से इधर लिखना है, सबसे पहले बी स्क्वायर, उसके बाद से A B into two, two A B, two A B तीनों को गुणा करके टू ए बी और लास्ट में ए स्क्वायर। जैसे मान लीजिए कि अगर बारह का स्क्वायर लिखाना है तो दो का स्क्वायर चार, टू ए बी, एक गुणे दो, दो, दो दूना कितना चार, और एक का स्क्वायर एक लिखेंगे। जैसे तिरालीस का स्क्वायर लिखना है तो तीन स्क्वायर क्या लिखेंगे नौ, चार तीन बारह दूना चौबीस का चार हाथ में दो, चार स्क्वायर सोलह, दो कितना जी अठारह। तो ऐसे करके स्क्वायर निकालिएगा दो अंकों का। ठीक है, अब इसको देखिए थोड़ा सा, देखिए अंठानवे का स्क्वायर निकालना है तो ये बताइए सौ से कितना कम है, अंठानवे स्क्वायर ये सौ से कितना कम है, दो कम है, तो दो का स्क्वायर जीरो चार, दो अंक लिखना है। एक बार में दो कम, दो बार में चार कम, तो बताइए सौ में से चार कम करेंगे तो छियानवे। अगर हम बोले कि संतानवे स्क्वायर निकालिए, सौ में से तीन कम, तीन स्क्वायर जीरो नौ, एक बार में तीन कम, दो बार में छह कम, सौ में से छह कम हो जाएगा चौरानवे। तो इसके बाद देखिएगा आप लोग ये वाला, ठीक है ना, तो तो ये वाला क्वेश्चन समझ गए हैं, बनेगा आपसे, ठीक है ना। तो तो चलिए आज के लिए, हाँ चलिए ओके बाय।
चलिए अब देखिए आप लोग कैसे करेंगे भाई। चलिए देखिए, दो अंकों का स्क्वायर कैसे निकालें ये भी तो समझ ही लीजिए। दो अंकों का स्क्वायर, तो भाई दो अंकों का स्क्वायर कैसे निकालना है थोड़ा सभी लोग ध्यान देंगे। आप एक बात बताइए, जैसे मान लीजिए आप लोग को तिरालीस का स्क्वायर नहीं निकालना है, जैसे अगर हम आपसे पूछें कि अगर a plus B का होल स्क्वायर अगर हम आपसे पूछे तो क्या बता सकते हैं, बताइए क्या होगा बताइए। तो यहाँ बी स्क्वायर होगा, यहाँ टू ए बी होता है और यहाँ ए स्क्वायर। अगर हम आपसे पूछें कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा तो क्या होगा, A square two A B B square, A square two A B B square. अगर हम आपसे पूछें, ध्यान दीजिए, और आपको ए स्क्वायर इधर से इधर निकालना है, अगर हम आपसे पूछे कि बारह का स्क्वायर क्या होगा तो क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, सबसे पहले बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर, उसके बाद से two A B, A into B, ये वाला बीच वाला क्या है, ए इंटू बी और उसमें दो से गुणा, ए इंटू बी दो से गुणा, और लास्ट में ए का स्क्वायर करेंगे। तो बताइए पॉइंट नंबर वन क्या है, बी स्क्वायर, उधर करेंगे B square, A B into two, two A B और उसके बाद ए स्क्वायर, ऐसे हम करेंगे। अब देखिए यहाँ पे तो दो का स्क्वायर कितना, चार, सबसे पहले दो का स्क्वायर, ये ए है और ये आपका बी है, तो अगर ये ए है ये बी है तो बी स्क्वायर, दो स्क्वायर चार, ए इंटू बी बीच वाला में क्या है, ए इंटू बी में दो से गुणा, ए इंटू बी में दो से गुणा करेंगे तो आप बताइए ए इंटू बी करेंगे तो दो एकम दो, दो दूना कितना चार, यानी इन तीनों का गुणा करके यहाँ लिख देना है और लास्ट में ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर करेंगे तो एक आ जाएगा, तो ये बारह का स्क्वायर हो जाएगा। अगर हम आपसे बोले कि 43 का स्क्वायर निकालिए तो कैसे निकालेंगे आप लोग, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, A into B into two, तीनों का गुणा चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस का चार, चौबीस का चार, हाथ में दो, चार स्क्वायर सोलह, चार का स्क्वायर सोलह, दो अठारह, अठारह सौ उनचास हो जाएगा। अगर हम आपसे बोले कि बावन का स्क्वायर निकालिए तो क्या आप निकाल सकते हैं, कैसे निकालेंगे बताइए जल्दी से ना। दो का स्क्वायर चार कर देंगे, दो का स्क्वायर चार, पांच दूना दस दूना बीस का जीरो कर देंगे, पांच दूना दस दूना बीस का जीरो कर देंगे, पांच स्क्वायर पच्चीस, अब पच्चीस और दो कितना कर देंगे सत्ताईस, तो सत्ताईस सौ चार हो जाएगा। तो ऐसे स्क्वायर निकालेंगे, और भी स्क्वायर आएगा तो करेंगे हम लोग। इसको देखिए, ये बताइए ये अंठानवे का स्क्वायर है जी, तो बताइए सौ से कितना कम है दो, सौ से कितना कम है दो कम है, तो दो का स्क्वायर जीरो चार लिख देना है, जितना कम है उसका स्क्वायर का दो अंक लिखना है जीरो चार, माइनस दो का स्क्वायर जीरो चार, एक बार में दो कम तो दो बार में दो दूना चार कम, सौ से चार कम करेंगे छियानवे, सौ से चार करेंगे कितना छियानवे, या वो भी तरीका अप्लाई कर देंगे कि B square two A two A B A square, वो भी अप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। आपसे अगर बोला जाए, ध्यान दीजिए कि आपको संतानवे का स्क्वायर निकालना है, तो बताइए सौ से कितना कम तीन, तीन स्क्वायर जीरो नौ, तीन कम है, एक बार में तीन कम, दो बार में छह कम, और सौ में से अगर छह कम करेंगे, सौ में से छह कम, तो सौ में से अगर छह कम करेंगे तो आपका चौरानवे हो जाएगा, तो चौरानवे जीरो नौ हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसको देखिएगा आप लोग, तो ये क्वेश्चन है एक हजार में किस न्यूनतम पूर्णांक को जोड़ा जाए कि वह एक पूर्ण वर्ग बन जाए, जोड़ा जाए। तो आप बताइए अगर इस क्वेश्चन को बनाना है तो अगर हम आपसे बोले कि इकतीस का स्क्वायर क्या होगा, तो इकतीस का स्क्वायर नौ सौ इकसठ होता है। बताइए इकतीस का स्क्वायर क्या होता है, नौ सौ इकसठ होता है, होता है कि नहीं होता है। अच्छा बत्तीस का स्क्वायर पूछा जाए तो दस सौ चौबीस होता है।
तो दस सौ चौबीस होता है। तो अगर एक हजार में कौन सी छोटी से छोटी संख्या को जोड़ा जाए कि परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, तो बताइए दस सौ चौबीस बनाने के लिए क्या जोड़ना पड़ेगा? चौबीस। तो जिसको स्क्वायर याद है वो ऐसे बना सकता है, और जिसको स्क्वायर नहीं याद है वो कैसे बनाएगा वो थोड़ा समझिएगा भाई। देखिए हम ऐसे बनाएंगे जी, एक हजार है मान लीजिए यहाँ पे, तो यहाँ सबसे पहले पेयर लगा दीजिए। बताइए तीन से जाएगा तीन बार में, तीन तिरी के नौ हो जाएगा, दस में से नौ गया एक आ जाएगा डबल जीरो, यहाँ छः हो जाएगा, यहाँ तीन हो जाएगा, छः से जाएगा एक बार में यहाँ पर, तो यहाँ पे एक बार में जाएगा, तो एक बार में अगर जाएगा तो यहाँ इकसठ हो जाएगा। अच्छा एक बार में जा सकता था, लेकिन हम इसको ले जाएंगे क्योंकि जोड़ना है ना, तो जोड़ना है तो क्या करेंगे, थोड़ा बढ़ा के ले जाएंगे तब जोड़ेंगे। अरे जोड़ने का मतलब आगे जाना, तो आगे जाना का मतलब जितना बार में भाग लग सकता है ना उससे बढ़ा के आगे जाएंगे। तो मेरे कहने का मतलब है कि अगर आप दो बार में जाइएगा तो दो दूना चार मिलेगा, छह दूना बारह मिलेगा, और आप घटाइएगा अगर तो माइनस चौबीस मिलेगा। तो माइनस एक सौ चौबीस में सौ घटाएंगे माइनस चौबीस मिलेगा। अगर अब आपसे ये पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए कि एक हजार परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है, तो नहीं है। कितना माइनस है? चौबीस माइनस है। तो जितना कम है उतना क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो कितना जोड़ देंगे, चौबीस। तो इसमें याद रखना है जोड़ी जाने वाली संख्या में क्या याद रखना है, जोड़ी जाने वाली संख्या में आपको ये याद रखना है, क्या याद रखना बताइए, जितना लास्ट स्टेप में जितना बार में भाग लग सकता था, एक ही बार में भाग लग रहा था लेकिन दो बार में ले जाएंगे, क्योंकि जोड़ना है तो जोड़ना है तो आगे जाना पड़ेगा ना, तो एक बार में भाग लगेगा तो दो बार में ले जाएंगे, जितना बार में भाग लगेगा उससे बढ़ा के ले जाएंगे तब ना आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे तभी तो जोड़ने की बात होगी, तो जोड़ने की बात होगी तो 24 आंसर 124 लाने के लिए, 100 में 124 लाने के लिए 24 जोड़ना पड़ेगा, 24 आंसर। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखिएगा। देखिए इस क्वेश्चन में क्या लिख रहा है भाई, यदि संख्या इतना एक पूर्ण वर्ग है, परफेक्ट स्क्वायर है, यदि संख्या इतना एक परफेक्ट स्क्वायर है तो स्टार के स्थान पे क्या आ जाएगा, तो कैसे बनाइएगा, eight six six seven six, आई यहाँ पे ए स्टार है, तो ए स्टार है, डिवीजन मेथड का प्रयोग करेंगे। देखिए डिवीजन मेथड कैसे करेंगे, पेयर लगा लीजिए, नाना भाई इक्यासी कर दीजिए, बताइए छह में से क्या कितना, पांच, यहाँ जोड़िए अठारह, अब बताइए यहाँ पे छह सात हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से आप तीन बार में ले जाइए, यहाँ पे तीन अठारह तीन चौवन, हाँ तीन बार में, तीन तिरी के नौ, अठारह तीन चौवन, घटाइए सत्रह में से नौ गया आठ हो जाएगा।
पचपन में से चौवन का एक हो जाएगा अठारह। और उसके बाद उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे भाई, तो यहाँ पे अगर देखेंगे आप लोग तो यहाँ नौ बार में गया था, यहाँ तीन बार में, अब उसके बाद से यहाँ पे आ जाएगा सिक्स स्टार, ठीक है ना। अब यहाँ जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, तीन तीन छः अठारह। अब सोचिए यहाँ अठारह है छः है, तो यहाँ पे हम क्या रखें कि इतना आ जाए, तो एक बार में ले जाएंगे तभी तो इतना होगा। तो बताइए यहाँ पे अठारह सौ कितना हो जाएगा, इकसठ। तो पूरा पूरा कटने के लिए ये तो कट रहा है, ये कट रहा है, ये कट रहा है, ये भी कटे, इसके लिए स्टार की जगह पे क्या होना चाहिए, वन। तो आपसे पूछा गया है कि परफेक्ट स्क्वायर होने के लिए स्टार की जगह पे क्या होना चाहिए, तो भाई परफेक्ट स्क्वायर होने के लिए स्टार की जगह पे वन होना चाहिए। बताइए क्या समझ आ रहा है, क्लियर है आप लोग का, कोई डाउट नहीं है? तो ऐसे करके बना लेंगे भाई। उसके बाद इसको देखिएगा आप, देखिए अभी आप सीखे थे वर्गमूल निकालना, तो अगर हम आपसे पूछें, अगर हम आपसे पूछे कि पहले इसका वर्गमूल निकाल दीजिए एक सौ छह जीरो नौ, हालांकि हमको तो दिख रहा है कि एक सौ तीन है, ये अलग बात है कि एक सौ तीन हमको दिख रहा है क्योंकि अभी तो एक सौ तीन का स्क्वायर किए थे तो तीन का स्क्वायर जीरो नौ तीन दूना छह, एक सौ छह लिखे थे, याद आ रहा आप लोग को, तो हम लोग किए थे यहाँ पे। लेकिन इसका करते हैं हम लोग, देखते हैं वर्गमूल निकालना। तो वर्गमूल निकालने का मेथड, नौ लाना है तो तीन का स्क्वायर नौ, सात का स्क्वायर उनचास का नौ, दो अंक हटाएंगे एक सौ छह के करीब एक सौ, एक सौ का वर्गमूल बताइए कितना, दस, तो यहाँ दस हो जाएगा, और यहाँ दस आया तो दस में ग्यारह से गुणा करेंगे एक सौ दस आएगा, एक सौ दस के तुलना में ये जो है एक सौ छह है, तो बताइए एक सौ दस के तुलना में एक सौ छह छोटा है, और छोटा है तो छोटा वाला एक सौ तीन हो जाएगा, तो यहाँ पे एक सौ तीन हो जाएगा। तो इसको कैसे लिखेंगे अब हम लोग, one zero zero eight plus यहाँ पे लिखेंगे बताइए क्या चीज, एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन के बाद से यहाँ पे लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे जो हम लोग लिखेंगे वो कितना लिखेंगे बताइए, जो यहाँ पे ये जो है वर्गमूल, ये वर्गमूल निकाल के एक सौ तीन लाए हैं, वहां पे एक सौ तीन लाए हैं, ठीक है। अब इसको लिखिए आप तो one zero zero eight plus जोड़ दीजिए तो बताइए कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन, टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। दो सौ छप्पन का वर्गमूल आप जानते ही होंगे, तो एक हजार आठ हो जाएगा, और यहाँ पे छप्पन का वर्गमूल, दो सौ छप्पन का वर्गमूल सोलह का हो जाएगा। अब इसको देखिए आप लोग कैसे करेंगे, तो बताइए इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा एक हजार चौबीस, एक हजार चौबीस का आप निकालते हैं वर्गमूल, हालांकि याद है कि बत्तीस होगा, लेकिन आप लोग को याद नहीं है, हो सकता है आप कमजोर होंगे। तो बताइए दो का स्क्वायर चार, आठ स्क्वायर चौसठ का चार, दो स्क्वायर चार होगा, आठ स्क्वायर चौसठ का चार होगा, दो अंक हटाइए, दस के करीब नौ, नौ का वर्गमूल बोलिए तीन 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 तीन। अच्छा यहाँ तीन आया तो तीन में कितना से गुणा, चार से, तो बारह आया। अच्छा बारह से बताइए ये दस जो है छोटा है, बारह के तुलना में ये दस छोटा है तो आपका आंसर छोटा वाला हो जाएगा, यानी बत्तीस हो जाएगा। तो आपका आंसर यहाँ पे बत्तीस हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा बत्तीस। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं।
आसान क्वेश्चन है भाई। देखिए इसका मतलब क्या होता है बताइए, बारह के पावर एक बटा दो का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रूट बारह, इसका मतलब रूट बारह, एक बटा दो का मतलब रूट, और इसका मतलब होता है तीन गुणे कितना चार, और इसका मतलब होता है दो रूट कितना तीन, तो दो रूट तीन, तो दो रूट तीन ये आंसर। उसके बाद इस क्वेश्चन को देखिए आप लोग, इस क्वेश्चन को देखिए कैसे बनाएंगे भाई, इसको देखिए जल्दी बनाइए। अब घन घन मूल का क्वेश्चन देखना हम लोग को, ठीक है ना। तो घन और घन मूल का क्वेश्चन देखना है।
फिर भी तो रिकॉर्डिंग खराब हो गया होगा ना, हो सकता है कि गड़बड़ हो जाएगा, बहुत मेहनत। चलिए अब देखिए आप लोग, तो इसको समझना भाई लोग, देखिएगा सब लोग क्या है यहाँ पे। तो यहाँ पे है ऐसे करके तिरालीस सौ बीस को पूर्ण घन बनाने के लिए किस न्यूनतम संख्या से गुणा किया जाए। अब देखिए कभी कभी क्वेश्चन आएगा क्या चीज, कभी कभी क्वेश्चन आएगा कि परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए कम से कम क्या किससे गुणा किया जाए, परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए कम से कम किससे भाग किया जाए, परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए कम से कम किससे गुणा किया जाए, परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए कम से कम किससे भाग किया जाए। तो इस इस टाइप का एक एक क्वेश्चन आप पक्का देख लीजिए, आप फिर प्रैक्टिस रेट वगैरह लगाइएगा तो एकदम क्लियर हो ही जाएगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले हम ये जो तिरालीस सौ बीस है इसका फैक्टर निकालते हैं भाई। तो दस से कटा लीजिए चार सौ बत्तीस आ जाएगा, दो से कटा लीजिए दो सौ सोलह, चार से कटाइए अब सीधे। तो अगर हम यहाँ पे चार से कटा लें, चार से एक हो जाएगा, जीरो आठ हो जाएगा। फिर अगर हम चार से कटा दें तो अगर हम चार से कटा देंगे तो चार दूना आठ, दस में से आठ गया दो, चार सात अट्ठाईस हो जाएगा। अब इसको देखिए आप क्या लिख सकते हैं, तो इसको लिखेंगे दो, इसको चार को क्या लिखेंगे दो गुणे दो, इस चार को क्या लिखेंगे दो गुणे दो, इसको इसको क्या लिखेंगे तीन गुणे तीन गुणे तीन, सताइस को, इस सताइस को तीन गुणे तीन गुणे तीन, और दस में अभी दो लिखे हैं, पांच बचा हुआ है तो यहाँ पांच लिख दीजिए।
अब एक बात समझिए, यहाँ पे क्या बोल रहा है क्वेश्चन में। यहाँ क्वेश्चन में बोल रहा है कि तिरालीस सौ बीस को पूर्ण घन बनना है। अच्छा, पूर्ण घन बनने के लिए ट्रिपल लगाते हैं, तो ये सही है भाई, तीन सही है। ये बताइए, ये ट्रिपल है तो ये भी सही है। पूर्ण घन बनने के लिए कोई भी चीज तीन बार में आना चाहिए, तो यहाँ दो बार आ रहा है, तो हम इसमें कितना से गुणा करेंगे, दो से। दो को दो आया है तो एक दो से गुणा करेंगे। यहाँ एक पांच है तो इसमें अपने मन से हम दो को पांच से गुणा करेंगे, तब जाकर ट्रिपल बनेगा। तो ओवरऑल गुणा कितना से किए, एक दो से किए और एक पच्चीस से किए, तो पच्चीस दूना पचास, यानी आंसर हो जाएगा क्या चीज, पचास हो जाएगा। बात आया समझ में? इसी में भाग का कभी कभी पूछ देगा, कम से कम किससे गुणा के जगह पे भाग दे देगा। तो भाग के लिए बताइए इसमें हम किससे भाग देंगे, जितना ये एक्स्ट्रा है ना, जो ट्रिपल नहीं बना उससे भाग देंगे, चार से भाग, और यहां हम देंगे पांच से भाग, तो चार पांच बीस से भाग देना पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखिएगा इस क्वेश्चन को आप लोग, वह छोटी से छोटी संख्या कौन है यदि 675 को गुणा किया जाए तो गुणनफल एक परफेक्ट घन बन जाए। तो घन बन जाए, सेम क्वेश्चन है, घन बनने के लिए वैसे ही बनाइएगा। इसको देखिए, इक्यासी का वर्गमूल कितना, नौ, आइए बच जाएगा रूट अंडर, रूट अंडर यहाँ पे एक्चुअली इक्यासी को इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, क्या बताइए, इक्यासी गुणे दस, तो बताइए इक्यासी का क्या हो जाएगा, नौ, और यहाँ पे रूट दस हो जाएगा, तो नौ रूट दस ये हो जाएगा आपका। यहाँ से भी दिख रहा था कि इक्यासी का आपका हो जाएगा नौ, बचेगा दस, दस का दस हो जाएगा, तो ये आंसर। नेक्स्ट देखिए ये वाला बताइए कैसे बनाएंगे, पंद्रह के पावर पंद्रह, बेस सेम है, पंद्रह के पावर पंद्रह, यहाँ भी बेस सेम है, पावर जुड़ेगा, पंद्रह के power two point five plus x हो जाएगा, तो ये कट जाएगा। तो बताइए एक्स बराबर निकालिएगा तो पंद्रह में से दो दशमलव पाँच जाके घट जाएगा, आपका आंसर कितना हो जाएगा, साढ़े बारह। आप जानते होंगे कि ए के पावर एम गुणे ए के पावर एन बराबर होता है ए के पावर क्या चीज, एम प्लस एन होता है। तो ये वाला फॉर्मूला आप लगा लीजिए, ठीक है ना भाई। और ऐसे आप लोग नहीं पढ़िए, बोर होके नहीं पढ़िए, एकदम इंटरेस्ट लेके पढ़िए, क्योंकि भाई यही क्वेश्चन सिलेक्शन आपका करवाएगा। मन से पढ़िए। मैथ और रीजनिंग पचहत्तर नंबर का है और प्री में मात्र अढ़ाई महीना समय है। अगर अढ़ाई महीना आप सही से पढ़ जाइएगा ना तो आपको कोई रोक नहीं सकता है, सिलेक्शन पक्का एकदम होना ही है। आइए इसको देखिएगा आप लोग, देखिएगा यहाँ पे क्या बोल रहा है। क्वेश्चन में बोल रहा है कि आपको निकालना है एक्स का मान, तो 555 से 555 कट जाएगा।
पांच से कटेगा ग्यारह बार में, तो x का वैल्यू हो जाएगा आपका पाँच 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 और गुणे कितना ग्यारह, पाँच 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 गुणे ग्यारह, मल्टीप्लाई करिए, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह पचे पचपन साठ, छः, ग्यारह पचे पचपन, पचपन छः इकसठ, और ग्यारह पचे पचपन और पचपन छः कितना इकसठ, तो छः एक एक जीरो पाँच ये आंसर हो जाएगा। आइए इसको देखिएगा आप, ये बताइए क्या है, ए बराबर यहाँ पे माइनस छः है, प्लस छः, माइनस दो का गुणा माइनस तीन से करेंगे प्लस छः आ जाएगा। और यहाँ बी का वर्गमूल हमेशा पॉजिटिव होता है, याद रखना है, याद रखना है कि वर्गमूल, याद रखना है कि वर्गमूल हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव। देखिए सारा फाउंडेशन जो हम पढ़ाते हैं ना सब आ गया कि भाई वर्गमूल हमेशा पॉजिटिव होता है, तो छत्तीस का वर्गमूल छह आ गया। अब अब बात किया जाए तो दोनों तो बराबर है यहाँ पे, तो ए बराबर आपका क्या यहाँ से हो जाएगा, बी हो जाएगा, ए बराबर बी। आइए इस क्वेश्चन को देखिएगा आप, देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे अगर बात किया जाए तो यहाँ पे इसको लिख सकते हैं q minus P I into लिख सकते हैं q plus P, A square minus B square, A minus B A plus B होगा, q minus P कीजिएगा आप। देखिए q minus P करते हैं तो q minus P करेंगे यहां से, बताइए q x plus one है, और इसमें से घटाना पड़ेगा आपको माइनस पी, तो माइनस एक्स और माइनस माइनस प्लस वन। और यहाँ पे बताइए दोनों को जोड़ना है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो बताइए क्या होगा, यहाँ पे x माइनस वन और प्लस यहाँ पे x प्लस वन हो जाएगा, तो ये कट जाएगा आपका, ये कट जाएगा। तो बताइए यहाँ पे क्या हो जाएगा, बताइए एक प्लस एक दो, और यहाँ पे इंटू टू एक्स हो जाएगा। तो बताइए दो गुणे दो का वर्गमूल दो हो जाएगा, इंटू रूट एक्स हो जाएगा, तो टू रूट एक्स आ गया, तो टू रूट एक्स हो गया बी आंसर। अस्सी के बाद से आप इक्यासी को देखिएगा, सेम ही क्वेश्चन है ये, इसको देखिए आप, इसको कैसे बनाएंगे बताइए आप लोग। x बराबर दो है, y बराबर तीन है, तो आपसे बोल रहा है कि x के पावर y निकालिए, तो दो के पावर तीन निकालिए, दो के पावर तीन आठ हो गया। इसको देखिए आप, इसको देखेंगे, ये बढ़िया क्वेश्चन है, कैसे बनाइएगा आप लोग। देखिए ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए आप ना ये सबको छोड़ ही दीजिए, आप बस पहला टर्म ले लीजिए। तो पहला टर्म यहाँ पे लीजिएगा, यहाँ तीन अंक है, यहाँ तीन अंक है, यहाँ तीन अंक बनाने के लिए एक जीरो बैठा दीजिए और दशमलव हटा दीजिए। अब दशमलव हटा दीजिए तो ऊपर आएगा तीस गुणे तीस, ऊपर आएगा तीस गुणे तीस और नीचे आएगा तीन गुणे तीन आ जाएगा। तो तीन से जाएगा दस बार में, तीन से जाएगा दस बार में, दस गुणे दस सौ आंसर, तो सौ हो जाएगा। अब इसको देखिएगा आप लोग, बताइए। तो क्या आप लोग बताइए भी बोर्ड मास पढ़े क्या बताइए बोर्ड मास? भाई भी बोर्ड मास आप लोग पढ़े कि नहीं बताइए बोर्ड मास। तो बोर्ड मास का क्या नियम है भाई, आप लोग बताइए बोर्ड मास का क्या नियम है? बोर्ड मास कैसे करेंगे, बोर्ड मास कैसे बनाएंगे ये बताइए आप लोग। बोर्ड मास कैसे बनाएंगे ये बताइए। देखिए सबसे पहले बोर्ड मास का थोड़ा नियम समझते हैं हम लोग। देखिए बोर्ड मास में क्या नियम होता है भाई, ठीक है ना। तो भी बोर्ड मास में ना, भी बोर्ड मास को आप अच्छे से समझिए। देखिए इसका मतलब होता है ऐसे जो रहता है उसको भी कहते हैं, भाइनुकुलम कहते हैं, ऐसे रहता है रेकरिंग टाइप का। ये मतलब होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट में स्मॉल ब्रैकेट, मझला ब्रैकेट, ये लार्ज ब्रैकेट। तो सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, उसके बाद मझला ब्रैकेट को, उसके बाद लार्ज ब्रैकेट को। तो ऐसे सॉल्व करते हैं। ओ का मतलब ऑफ होता है, ओ का मतलब ऑफ, डी का मतलब होता है डिवीजन, डी का मतलब डिवीजन, एम का मतलब क्या होता है मल्टीप्लीकेशन, ए का मतलब होता है एडिशन, एस का मतलब होता है सब्सट्रैक्शन। ऐसे करके होता है। हम लोग ऐसे इस ऑर्डर में सॉल्व करते हैं। पहले हम लोग भी सॉल्व करेंगे यानी रेकरिंग सॉल्व करेंगे, तब ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट में स्मॉल, मझिला, बड़ा वाला, उसके बाद ऑफ, उसके बाद डिवीजन, उसके बाद मल्टीप्लीकेशन, एडिशन, सब्सट्रैक्शन। जैसे मान लीजिए कहीं ऐसे दे दिया गया कि दो गुणे तीन भाग तीन दे दिया, तो इस क्वेश्चन का आंसर कुछ लोग ऐसे भी बना देगा भाई, दो तरीका से आंसर देगा लड़का सब। एक कुछ लोग इसको पहले कर देगा तो बोलेगा छह भागा तीन बराबर दो कह देगा, और कुछ लोग ऐसे कर देगा कि दो में, ठीक है, यहां तो सेम आंसर आ जाएगा, यहां सेम ही आंसर आ जाएगा, कोई बात नहीं है। आइए बनाते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए तो सबसे पहले किसको सॉल्व करिए बताइए, तो यहां तो भी है नहीं, ब्रैकेट में सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट, तो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे। बताइए पांच तीन पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस बटा पांच है, ये उन्नीस बटा पांच भाग नौ दूना अठारह एक उन्नीस, उन्नीस बटा दो है। भाग का मतलब होता है गुना, तो उन्नीस बटा पांच गुने ऊपर चला गया दो और नीचे आ गया उन्नीस, तो ये कट जाएगा तो आ जाएगा दो बटा पांच, तो ये सॉल्व हो गया। अब यहाँ पे लगता है कुछ छूटा है क्या, ये देखिए छह पाँच तीस, तीस पाँच पैंतीस, पैंतीस बटा छह हो गया, प्लस यहाँ पे देख लीजिए तीन दूना छह, छह दो आठ, आठ बटा तीन हो गया माइनस। और यहाँ पे लगता है कुछ छूट गया, लगता है चार तीन बारह, बारह तीन, मझला ब्रैकेट में चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह बटा चार, और इन दोनों को अगर हम सॉल्व किए हैं तो कितना आ गया, दो बटा पांच आ गया है।
अब मझला ब्रैकेट बंद, अब यहाँ पे पता नहीं चल रहा है क्या है, मेरा टाइपराइटर गलती कर दिया होगा तो आंसर नहीं मिलेगा। अगर हम गुणा मान के चलते हैं तो पांच से जाएगा तीन बार में, दो से जाएगा दो बार में, तीन बटा दो। अब बताइए यहाँ पे हो जाएगा आपका पैंतीस बटा छः प्लस आ यहाँ पे आ गया क्या चीज बताइए, आठ बटा तीन है, यहाँ पे आठ बटा तीन है और माइनस यहाँ पे तीन बटा दो है। अब इसको सॉल्व करिएगा तो आठ दूना सोलह, तीन तिरिका नौ, सोलह में से छः गया, बताइए क्या आएगा। तो यहाँ पैंतीस बटा छः है, आठ दूना सोलह, तीन तिरिका नौ, सोलह में से नौ गया कितना, सात बटा छः आ जाएगा। जोड़ेंगे तो भाई पैंतीस सात बयालीस, अब बयालीस बटा छः आएगा, छः से जाएगा कितना बार में, सात बार में। ऑप्शन देखिए सात कहीं दिया है क्या, तो ये पहला ही आंसर सात दिया है तो सात आंसर हो जाएगा। पहला आंसर सात है तो सात। आइए इसको समझिए आप। तो देखिए बोडमास वाला क्वेश्चन आप लोग बना लीजिएगा, अब इसमें कुछ है नहीं, पहले आप इसको सॉल्व करिए, ब्रैकेट को बनाते जाइएगा बन जाएगा, ये भी बनाइएगा। आइए इसको समझते हैं। दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सैंतीस है, दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सैंतीस है। देखिए ना सैंतीस एक प्राइम नंबर है तो इसको एक गुणे सैंतीस के अलावा और कुछ नहीं लिख सकते हैं। अगर दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल अगर अगर दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल अगर सैंतीस है, समझ रहे हैं आप लोग, बताइए, तो अगर सैंतीस है तो यानी इसका मतलब पहला एक होगा, अगला सैंतीस होगा। उन संख्याओं के अंतर का वर्गमूल, इन दोनों का अंतर लीजिएगा छत्तीस होगा और इसका वर्गमूल लीजिएगा छह हो जाएगा। बात खत्म। आइए यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन में ये बोल रहा है, देखिए अब डेसिमल का क्वेश्चन आ गया, डेसिमल एंड फ्रैक्शन का क्वेश्चन आ गया, तो बताइए कैसे किया जाएगा भाई। तो बताइए यहाँ पे दशमलव हटाएंगे तो एक लेंगे और डबल जीरो, तो सत्ताईस बटा सौ हो जाएगा, खत्म। इसको आइए देखिएगा कैसे करेंगे। देखिए जब कभी भी जब कभी भी रेकरिंग वाला क्वेश्चन आ जाए, रेकरिंग वाला क्वेश्चन एकदम आ सकता है, तो देखिए दशमलव तीन रेकरिंग हो तो सबसे पहला पॉइंट क्या करेंगे सुनिएगा, दशमलव हटाइए, रेकरिंग हटाइए तीन, उसके बाद से रेकरिंग वाला को ढक लेना है, आइए जीरो को घटा देना है, जितना पर रेकरिंग उतना नौ दे देना है। सॉल्व करेंगे तो तीन बटा नौ हो जाएगा, एक बटा तीन आंसर हो जाएगा, तो एक बटा तीन आंसर हो जाएगा। ऐसे करके बनाइएगा। आइए एक और क्वेश्चन ऐसा देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, बत्तीस पे रेकरिंग है तो दशमलव हटाइए, रेकरिंग हटाइए, बत्तीस माइनस रेकरिंग वाला को ढक लीजिए जीरो, आ बटा में जितना पे रेकरिंग है उतना नौ, तो यानी बत्तीस बटा निन्यानवे हो जाएगा। तो बत्तीस बटा निन्यानवे, तो बत्तीस बटा निन्यानवे हो जाएगा जी। बत्तीस तो कहीं दिख नहीं रहा है, तो इसका मतलब है कि आंसर में गलत दे दिया कहीं।
कहीं पे मिस्टेक है, आंसर हम लोगों का यहाँ बत्तीस बटा निन्यानवे ही होगा। और आइए इसको देखिए, निम्नलिखित में कौन सी संख्या परिमेय संख्या नहीं है? अच्छा, परिमेय संख्या क्या होती है बताइए, परिमेय संख्या। तो अब परिमेय संख्या का डेफिनेशन बताना आप लोगों को। परिमेय संख्या इसको क्या बोलते हैं बताइए, रेशनल नंबर। तो परिमेय संख्या, परिमेय संख्या का डेफिनेशन है कि जो p by Q के फॉर्म में हो, q not equal to zero हो, p और q दोनों का दोनों इंटीजर हो, दोनों का दोनों इंटीजर हो, इंटीजर दोनों का दोनों इंटीजर हो, उसे रेशनल कहते हैं। जैसे जीरो रेशनल है, तीन बटा चार रेशनल है, पांच रेशनल है, बाईस बटा सात रेशनल नंबर है। अच्छा, दशमलव तेईस क्या है, रेशनल है, क्योंकि इसको तेईस बटा हम सौ लिख सकते हैं। तो अगर इसको हम p by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं तो ये क्या हो जाएगी, रेशनल नंबर हो जाएगी। p by Q के फॉर्म में लिखिएगा तो रेशनल हो जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें जीरो दशमलव तीन बार रेकरिंग, तो ये भी रेशनल है। दशमलव हटाएंगे, रेकरिंग हटाएंगे तो तीन बटा नौ आ जाएगा। P by Q के फॉर्म में है तो ये भी रेशनल है, तो ये सारा रेशनल है। अब बात समझना है, समझना है। अच्छा, अगर इरेशनल का बात किया जाए, इरेशनल नंबर, तो जिसमें रूट रह जाए, जिसमें रूट रह जाए, जैसे रूट पांच है तो ये आपका इरेशनल नंबर है। ये आपका क्या चीज है, इरेशनल नंबर है। रूट सात क्या है, तो इरेशनल नंबर है। अच्छा, रूट चौसठ क्या है, तो यहाँ वर्गमूल निकल के आठ आ जाएगा, तो ये क्या चीज है, रेशनल नंबर है। अच्छा, कहीं ऐसा आ जाए two point three seven nine five seven two this that this that करने आ जाए, तो ये बताइए क्या चीज है, इरेशनल है। देखिए, इरेशनल का मतलब होता है खराब और रेशनल का मतलब बढ़िया। फाउंडेशन बैच होता तो और अच्छे से बताते। बस आप इतना देखिए, परिमेय संख्या कौन नहीं है, तो ये भाई आठ है। ये बताइए आठ का घनमूल दो होता है, चौसठ का घनमूल चार होता है, इसका वैल्यू दो रूट दो होता है। तो किसमें रूट रह गया, इसमें रूट नहीं है तो परिमेय है, परिमेय है, परिमेय है, आइए परिमेय नहीं है, परिमेय संख्या नहीं है, आंसर डी। उसके बाद देखिएगा ये वाला, अब आप लोग इसको देखेंगे भाई, क्वेश्चन में आ गया लंगड़ी भीन। लंगड़ी भीन कैसे हल किया जाए बताइए, लंगड़ी भीन कैसे हल करेंगे, तो सुनिए कैसे हल करेंगे। सबसे पहले दो एकम दो, दो एक तीन, तीन बटा दो ऊपर हो गया, बताइए हुआ कि नहीं हुआ। और नीचे को सॉल्व कीजिए, यहाँ पे ये वाला सॉल्व करना है हमको। लंगड़ी भीन हम आपको अलग से भी सॉल्व करना सिखा सकते हैं, लेकिन थोड़ा टाइम लग जाएगा, इसीलिए यहीं पे कर लेते हैं अभी। चार एकम चार, चार एक पांच, चार एकम चार एक पाँच, पाँच बटा चार, चार नीचे वाला ऊपर चल जाएगा। तो बताइए क्या बचेगा यहाँ पे, नीचे वाला हम सॉल्व कर रहे हैं, एक प्लस एक बटा एक बटा यहाँ पाँच बटा कितना आ गया, चार आ गया, तो ये चार ऊपर चल गया तो एक प्लस चार बटा पाँच आ जाएगा, जोड़िए पाँच चार नौ, नौ बटा पाँच आ गया, तो ये हो जाएगा आपका नौ बटा पाँच। सॉल्व करिए, बीच का बीस से गुणा ऊपर का नीचे से गुणा, तो पाँच तिहाई पंद्रह, यहाँ मतलब नौ दूना कितना अठारह, कटाइए तीन से, पांच बार में तीन से कटाइए, तीन छह अठारह, तो आंसर हो जाएगा पांच बटा छह, तो पांच बटा छह आंसर सी आंसर। उसके बाद देखना है ये वाला क्वेश्चन आपको, ये वाला क्वेश्चन देखिए भाई कैसे निकालिएगा इसका वर्गमूल। <clears throat> अच्छा उसको हम बाद में बनाते हैं, पहले इसको देख लीजिए, ठीक है ना। ये वाला क्वेश्चन, संख्या को निकटतम हजार में बदले तो क्या होगा, आप बताइए कितना है, चौवालीस हजार आठ सौ, तो चौवालीस हजार आठ सौ लगभग पैंतालीस हजार के करीब है, चौवालीस हजार आठ सौ पैंतालीस हजार के करीब है। इसको देखिए आप, ये वाला क्वेश्चन देख लीजिए थोड़ा सा कैसे बनाइएगा। तो दो का गुणा तीन में होगा तो दो गुणे तीन प्लस और दो का गुणा चार में भी होगा तो दो गुणे चार होगा। इसको साहचर्य का नियम कहते हैं, दो गुणा तीन दो गुणे चार, तो बताइए दो गुणा तीन प्लस दो गुणा चार डी आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा। और इस चीज को आप देख ही लीजिए। अब सुनिए, इस चीज को समझने के लिए एक कंसेप्ट समझिए। अगर हम आपसे अगर हम आपसे बोलें अगर हम आपसे बोलें कि ए स्क्वायर का स्क्वायर रूट क्या होगा तो ए आंसर कहिएगा। अगर हम आपसे बोले कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट बताइए तो ए प्लस बी कहिएगा। अरे बोलिए हाँ कि ना भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा। इतना मेहनत करके आप लोग के लिए रिकॉर्डिंग हो रहा है, थोड़ा सा मन बनाए रखिए, मन से पढ़िए, इंटरेस्ट बनाए रखिए। सिलेक्शन हमको नहीं लेना है, सिलेक्शन आप लोगों को लेना है। और सिलेक्शन आप लोगों को लेना है तो आप लोग को मन से एकदम एक एक बात पढ़ना पड़ेगा, तभी सिलेक्शन होगा। और एक बात बताइए, अगर मान लीजिए कि हम बोले कि A square plus B square plus two A B का वर्गमूल बताइए, अगर इसका वर्गमूल हम पूछेंगे तो क्या हो जाएगा, तो ए प्लस बी हो जाएगा। तो भाई इसका वर्गमूल ए प्लस बी हो जाएगा। बोलिए होगा कि नहीं होगा? अच्छा इसी पे एक क्वेश्चन ऐसे पूछ देता है, यहाँ पे चार दे दिया, यहाँ पे दो रूट तीन दे दिया, तो आप लोग को समझना है इसका वर्गमूल निकालना। आप समझिए कि ये टू ए बी है, ये टू है, आ ये रूट तीन गुण एक है, तो ये टू ए बी है, ये टू है, ए है, बी है, तो ए के जगह पे रूट तीन, तो ये रूट तीन का स्क्वायर है यहाँ पे, अब बी के जगह पे एक है तो ए का स्क्वायर है। तो बताइए ना, तीन स्क्वायर एक स्क्वायर चार हो गया, यहाँ पे चार हो गया। तो जब कभी भी इसका स्क्वायर यहाँ पे हो तो मेरा आंसर जो होगा A square B square, A square B square two A B के फॉर्म में होगा, तो क्या आंसर होगा, ए प्लस बी। तो ए प्लस बी का मतलब रूट तीन प्लस वन हो जाएगा। बोलिए नहीं समझे क्या आप लोग? अच्छा नहीं समझे तो एक और एग्जाम्पल समझिए। हम ये समझा रहे हैं, हम आप लोग को ये समझा रहे हैं कि अगर कहीं भी वर्गमूल, कहीं भी वर्गमूल अगर मान लीजिए चार प्लस दो रूट तीन है, ऐसा कुछ भी हो, तो रूट तीन का मतलब रूट तीन गुणे वन लीजिए, ये दो यहां होना ही चाहिए। टू ए बी, रूट तीन का स्क्वायर तीन, एक का स्क्वायर एक चार हो गया, तीन का स्क्वायर तीन, एक का स्क्वायर एक, तीन और एक चार हो गया, तो A square plus B square plus two A B, A plus B का होल स्क्वायर का वर्गमूल ए प्लस बी, यानी आंसर में ये दोनों अंक आ जाएगा, रूट तीन प्लस वन हो जाएगा। अगर हम आपसे ऐसे दे दें, मान लीजिए कि मान लीजिए कि हम ऐसे दे दें कि यहाँ पे टू रूट मान लीजिए कि हम पंद्रह दे दें और यहाँ पे आठ दे दें, तो कैसे बनाइएगा बताइए। तो इसको आप ऐसे करिएगा टू ए बी तो रूट फाइव इंटू रूट तीन करिएगा। अच्छा बताइए यहाँ पर आ जाएगा पांच तीन, रूट पांच का स्क्वायर रूट तीन का स्क्वायर सेटिस्फाई है, तो आंसर क्या हो जाएगा, रूट फाइव प्लस रूट तीन हो जाएगा। बोलिए होगा कि नहीं होगा? तो इसी के आधार पे कौन सा क्वेश्चन था, ये वाला है, इसको बनाइए आप लोग, कैसे बनाया जाए बताइए। देखिए तो कैसे बनाएंगे, सबसे पहले ये बताइए, इसको लिखेंगे टू इंटू दो आ गुणे रूट तीन, टू ए बी, दो का स्क्वायर चार और रूट तीन का स्क्वायर तीन, चार तीन सात सेटिस्फाई। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये वाला जो वर्गमूल है, अगर आपसे बोला जाए ये वर्गमूल जो है यहाँ पे सेवन प्लस फोर रूट तीन, इसको बताइए क्या लिख देंगे हम लोग, तो इसको लिख देंगे दो प्लस, इसको लिखेंगे दो प्लस रूट तीन, और ये तो टू है, ये ए बी है, ए बी है, तो ये लिख देंगे। अब इसको करिए आप लोग, तो बताइए यहाँ पे देख लीजिए, तो ये हो जाएगा माइनस रूट तीन प्लस, यहाँ पे आ जाएगा बताइए तीन है और यहाँ प्लस है, यहाँ पे आ जाए रूट में आठ है, यहाँ पे आठ के बाद से ये जो वर्गमूल है इसका वैल्यू हम निकाले हैं दो प्लस रूट तीन आ गया है यहाँ पे। इसके बाद देखिएगा क्या हो जाएगा, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं बताइए, माइनस रूट तीन, उसके बाद से यहाँ पे क्या लिखिएगा तीन प्लस यहाँ पे लिखेंगे बताइए क्या, आठ दूना कितना सोलह, और यहाँ प्लस हो जाएगा आठ रूट तीन हो जाएगा। बोलिए होगा कि नहीं होगा? इसके बाद बताइए, अच्छा इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे बताइए, सोलह प्लस आठ रूट तीन, तो इसको हम ऐसे लिख देंगे two A B two into चार, टू के बाद क्या बचेगा यहाँ पे चार रूट तीन बचेगा, बचेगा कि नहीं बोलिए आप लोग।
तो इसको कैसे, चार का स्क्वायर सोलह, रूट तीन का स्क्वायर तीन तो नहीं हो रहा सेटिस्फाई, कुछ तो गड़बड़ी है यहाँ। तो बताइए दो प्लस रूट तीन आ जाएगा, आठ दूना सोलह, आठ रूट तीन हो जाएगा यहाँ पे। तो इसको जो है, अच्छा काम करिए ना आप, आप सारे लोग एक काम करेंगे इसका, एक काम करिए, ऐसे देखिएगा बन रहा है क्या, तो माइनस रूट तीन और यहाँ पे लिख लीजिए तीन, और इसमें से आठ में से चार को निकालिए, चार का वर्गमूल दो ले लीजिए पहले आप, तो चार निकाल देंगे तो यहाँ बचेगा चार, और यहाँ चार निकाल देंगे तो दो रूट तीन बचेगा। अब देखिए दो से मतलब नहीं है, रूट तीन इंटू वन, रूट तीन का स्क्वायर तीन, एक का स्क्वायर एक, सही, तो ये चार सही आ रहा है अब, ठीक है ना, सही होगा क्वेश्चन, कहीं हम लोग इसमें कहीं मिस्टेक हो रहा होगा। इसको देखिए अब आप, तो अब इसको करेंगे तो क्या मिलेगा यहाँ पे, माइनस रूट तीन प्लस तीन, और यहाँ दो गुणे इसका वर्गमूल बताइए क्या होगा, तो इसका वर्गमूल रूट तीन प्लस वन हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करिए आप, तो बताइएगा यहाँ पे हो जाएगा माइनस रूट तीन प्लस यहाँ पे बताइए क्या होगा, यहाँ पे दो एकम दो और दो तीन पाँच, पाँच आ जाएगा, और दो रूट तीन आ जाएगा, दो रूट तीन। अब इसको देख लीजिए आप, अब यहाँ पे लगता है गड़बड़ी, फिर टू ए बी तो रूट तीन इंटू वन कर दें तो, तो नहीं होगा भाई, तो पाँच आ गया यहाँ पे, कैसे होगा बताइए। तो कुछ गड़बड़ी हो रहा है इसमें, गड़बड़ी नहीं होना चाहिए, आंसर तो एकदम आना चाहिए, एक लगभग आंसर निकालते हैं। चलिए देखिए, अच्छा इसका मान अगर एक दशमलव सात रखेंगे तो सत्रह चौका अड़सठ, छः दशमलव आठ और सात है यहाँ पे, तो सात आठ सात, सात सात उनचास, इसको भी हम सात मान लेते हैं, नहीं नहीं चलिए जोड़िए, तो सात छः तेरह, तेरह दशमलव आठ, चौदह के आसपास मानते हैं, तो चौदह का जो वर्गमूल होगा वो तीन दशमलव कुछ होगा, तो आठ गुणे तीन दशमलव कुछ होगा, तो चौबीस, पच्चीस का वर्गमूल पांच मानते हैं, पाँच तीन आठ हो जाएगा। और यहाँ पे आठ का वर्गमूल क्या मानिएगा बताइए, दो दशमलव नौ के रेस नौ के आसपास होगा, और उसमें ये है, ये हो जाएगा आपका, ये प्लस में ये माइनस में हो जाएगा एक दशमलव सात, तो घटाइए ना, तो दो में से गया एक आ जाएगा, सात नौ में से दो गया ये आ जाएगा एक दशमलव दो का वर्गमूल, और एक दशमलव दो का वर्गमूल निकालिएगा ना तो ये तो क्लियर है कि इतना बड़ा नहीं आएगा, इतना बड़ा नहीं आएगा, ये भी बड़ा है, आंसर यही होने का चांस होगा। अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा। कुछ गड़बड़ी हो रहा है क्वेश्चन में, सेट नहीं कर रहा है। खैर जो भी होगा आप लोग भी इसको सॉल्व करके देखिए सही है कि गलत है, ठीक है ना। मतलब कंसेप्ट वही है जो हम बताए, अच्छे से बनाइए, ठीक है, तो हो जाएगा। और इसके बाद सब लोग ध्यान दीजिएगा, आप लोग अब बनाइए, अब बताइए आप लोग, इसके बाद हम लोग का Number System फिनिश हो गया। तो भाई Number System फिनिश हो गया और इसका जो पीडीएफ है फिनिश, दो क्लास हुआ है Number System का। आप लोग क्लास वन, क्लास वन देख लीजिएगा, क्लास दो भी देख लीजिएगा, दोनों क्लास देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। और Number System के बाद से कौन सा वीडियो बनाया जाएगा थोड़ा कमेंट करके बताएंगे कि Number System के बाद से कौन सा चैप्टर आप लोगों के लिए लेकर पहले आए, ठीक है ना। ऐसे तो सारा चैप्टर पढ़ेंगे, सारा अर्थमेटिक का सेक्शन स्ट्रांग है, सब जगह से क्वेश्चन आएगा, लेकिन आप लोग क्या कमेंट क्या है, आप लोग क्या चाहते हैं, कौन सा चैप्टर पहले पढ़ाया जाए, तो ये चीज जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, ठीक है ना। तो इसी के साथ हम लोग का एक बहुत ही बड़ा Number System कंप्लीट हुआ। Bye bye, take care, love you.